पठान के सीक्वल का बजट पठान से क्यू जादा रखा जा रहा है सिदाध आनंद के डिरेक्शन में बनी शारू खान दिपका पादकोन और जॉन अब्रहेम स्टारर पठान का बजट करीब धाई सो करोड रुपे था शारू खान के पठान के सीक्वल फिल्म को लेकर आई देन कुछ ना कुछ अपडेट आ रहा है कभी इसकी शूटिंग अपडेट को लेकर तो कभी इसकी कहानी को लेकर अब स्पाई उनिवर्स के इस फिल्म के बजट पर खबरे आ रही है बताय जा रहा है कि पठान के सीक्वल फिल्म का बजट पहली वाली पठान से करीब 75 करोड रुपे जादा होगा बीते दिनों खबरें आई हैं कि पठान का सीक्वल इस साल के अंत तक फ्लोर पर आजाएगी कहा गया है कि अधिते चोपड़ा इस बार कुछ जादा ही अमेजिंग बनाने जा रहे हैं इसलिए वो फिल्म की स्क्रिप्टिंग और इसके वी एफेक्स में खुद इन्वाल्व हो रहे हैं जहां तक बजट की बात है तो सिधात आनंद के डिरेक्शन में बनी है दिपिका पादकुन और जॉन अब्रहम स्टार पठान का बजट करीब धाई सो करोड रुपे था अब पठान के सीक्वल पर यश्राज फिल्म्स करीब 325 करोड रुपे खर्च करने वाली है 75 करोड रुपे यश्राज फिल्म्स पठान के सीक्वल के डिरेक्शन, वी एफेक्स और टेक्निकल आस्पेक्स पर खर्च करेगी में कस चाते हैं कि इस बार action sequence को किसी studio नहीं बलकि real location पर shoot किया जाए जिसकी वज़े से भी फिल्म का budget काफी जादा बढ़ा है हाला कि अभी तक पठान के sequel को लेकर कुछ भी आधी कारिक तोर पर announce नहीं हुआ है आधिते चोपड़ा अपनी spy universe में एक twist लाना चाते है वो ये कह रहे हैं कि tiger versus पठान से पहले पठान दो release होगी इसी फिल्म में tiger और पठान के clash की जमीन तयार होगी ये spy universe की आठवी फिल्म होगी पिछले साल से ही आधिते चोपड़ा और उनकी team ने पठान की sequel की लिखाई पर काम शुरू कर दिया था इसे ही अश्राश फिल्म्स spy universe की timeline का अगला फेश शुरू होगा tiger और पठान की जंग की शुरुआद भी इस फिल्म से ही होगी spy universe की female lead फिल्म में आलिया भटका को पठान की student के रूप में दिखाये जाएगा इस फिल्म में शारुक की पठान किरदार का cameo भी होगा कई media reports में दावा किया जा रहा है कि साल के अंतर तक आलिया वाली ये फिल्म भी फ्लोर पर आ जाएगी हाला कि एक समय में इतने बड़े वजट की दो फिल्म में शूट करना कैसे संभव होगा ये तो वक्त ही बताएगा तिल देन कीप वाचिंग बॉलिग्राद स्टूडियोज अर्देश के दुश्मनों के बीच पठान टू में ऐसा क्या है जो अभी से हंगामा मचा हुआ है मैं आपका स्वगत करता हूँ बॉलिग्राद के फिल्मे गलियारे में डंकी के बाद से शारुक खान की अगली फिल्म का इंतिजार हो रहा था अब पता चला है कि वो फिल्म पठान टू होगी खबरे थी कि अधिच चौपड़ा अपने स्पाई इन्वर्स में एक ट्विस्ट लाना चाहते है वो ये है कि टाइगर वर्सेज पठान से पहले पठान टू रिलीज होगी इसी फिल्म में टाइगर और पठान के कलैस की जमीन तयार होगी ये स्पाई इन्वर्स की आठवी फिल्म होगी पिंक बिला ने अपनी एक रिपोर्ट में स्वर्स के हवाले से च्छापा ये वाई आरप के स्पाई इन्वर्स की टाइम लाइन में ट्विस्ट है टाइगर वर्सेज पठान से पहले पठान टू बनेगी और टाइगर और पठान के क्लेस का सेटप तयार करेगी बतावर पठान शारुक के किरदार ने दरस्कों का दिल जीता है फैंस की डिमांड है कि वो स्पाई वाले रोल में शारुक को आगे भी देखे जन्वरी 2023 में पठान की रिलीज के तुरंद बाद आदित चौपडा और शारुक ने स्पाई नुवर्स के अंदर पठान को भी एक स्टेंड आलोर फ्रांचाईज की तौर पर विक्सित करने का फैसला किया था तभी से उन्होंने इसके सिक्वल के बारे में सोचना सुरू कर दिया था पिछले साल से ही आदित चौपडा और उनकी टीम ने पठान टू की लिखाई पर काम सुरू कर दिया था इससे YRF स्पाई नुवर्स की टाइम लाइन का अगला फैस सुरू होगा टाइगार और पठान की जंग की सुरूआद ही इसी फिल्म से होगी रिपोर्ट में आगे बताया गया है कि आदित चौपडा और शारुक खान ने इसी साल दिसम्मर से पठान टू की सुटिंग सुरू करने की तयारी की है ये स्पाई इन्वर्स की आठवी फिल्म होगी अब तक इस इन्वर्स में पाँच फिल्में बन चुकी है चाटी फिल्म होगी वार टू अलिया भटा और सरवरी बाग को लेकर एक फीमेल स्पाई फिल्म बन रही है जो कि इस प्रचाइज की सातवी फिल्म होगी इसे पठान 2 से पहले रेज किया जाएगा चार साल के ब्रेक के बाद पठान से सारुक खान ने जवरजस्त वापसी की थी इस फिल्म में देश भर से 540 क्रौन रूपए कमाए थी वहें फिल्म का वर्ड वाइड कलेक्शन एक हजार करौन रूपए के पार था इस फिल्म में सारुक खान के साथ दीबका पदुकोर, जान इब्राहम, डिंपल कवारिया और आस्तो सराना जैसे अक्टर ने काम किया था सलमान खान ने फिल्म में कैमियों किया था हाला कि अभी एक सवाल है जिसका जवाब मिलना बाकी है क्या पठान टू डंकी के बाद सारुक की अगले फिल्म होगी या वो पठान टू से पहले किसी और फिल्म में काम करेंगे आज के लिए बस इतना ही आप हमें कमेंट करके बताएए पठान टू बॉक्स ओफिस पर कितने करोन का बिजनेस कर सकते हैं यश्राज पर म्याने की आदत चोपड़ा के लिए साल 2023 तो चपर पार येर रहा क्योंकि इस साल में वायर्ण स्पा युनिवर्स की पर पठान रिलीस हुई पर प्रडूसर से लेकर आप्टर्स तक सब माला माल हो गए ऐसे में अपन का सीफल तो आएगा ही तो अपनी कूर्सी की पेट्राना बान लेजिए पर इस बार ना कुछ बदला हो चाहिए जैसे दिपिगा बदुकुन की वो औरेंज बिक्नी जिसकी बज़ा से बेवज़ा कॉन्टर्वर्सी हो गई थी यानि कि वो कहा गया था ना कि भगवा का अपमान हुआ है वो उस बार नहीं होना चाहिए खेर यह मैंने मज़ा किया पर ISI और RAW ले प्लॉट को ना यहां पर खिसा ना चाहिए एक तो RAW और ISI का साथ में होना मतलब कि RAW एजेंट शारूप और ISI एजेंट दिपिगा के साथ में लिखाई देना यह कापी पनी और लॉजिकल है जिस पर Real RAW एजेंट्स हतेंगे पर प्रम है तो सब कुछ चलता है पर आप पाकिस्तान पर फोकस करने की बजाए बागी कंट्री इस पर फोकस करके प्लॉट एक्स्प्लॉर किया जाए क्योंकि पठान दुनिया भर के एजेंट्स के साथ जुड़कर जुड़कर यानि की जे ओ सी आड नाम के एक यूनिट को लेकर बहुत कुछ कर सकता है सकेंड इस बीएपेक्स पठान के बीएपेक्स जवान से भी बहतर थी वायर्ब स्पा उनिपॉर्स की अब तक की पर्वों में टाइगर जंदा है के बाद पठान के वीएपेक्स भी बेस्ट थे पर कुछ तीज जैसे की पठान जट्रीलर भी अगर देखे ना तो उसकी पर आप थी ठीलर ने एक फैंसी जट पैक के साथ पठान उनने की कोशिश करता है जिसमें शारुक बलर दिखाई देते हैं इस पर लोगों ने ट्रोल किया साहो और रेस्ट्री के वीएपेक्स भी अच्छे थे ऐसा भी रियाक्शन आया अब पठान टू के वीएपेक्स प सकते हैं जिसके लिए इसका बजट अब 300 करोड भी हो सकता है जबकि पठान का बजट 200 करोड रोपे था वैसे शारुक खान को आजपते ने एक एक आक्शन हीरो की तॉपर प्रसें किया और पहले ही अटेम्ट में शारुक खान को ना डिस्ट्रेंक्शन में लिया पर पठा आप का कमाल फिका लगा तो इस बार आसा ना हो यह हमारी मतलब एक्सपेक्टेशन से नेक्स्ट इस क्यारक्टर सीरियसने पठान सूने का दिल्वाला और एक रोमांची खेरो है जो कई जगहों पर पिखल सकता है और उसके पास सेंस ऑफ यूमर भी है पर जब उसकी वाइ अपना हूमर दिखाता है ऐसा ऐसा के फैंस का ही कहना है लेटसी इसमें अब कौन-कौन चिंजिस के जाते हैं और कौन से नहीं तो आपका क्या कहना है इन सब पर हमें कॉमेंट्स में जरूर बताएं साथी वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करें और देश के दुश्मनों के बीच इंडिया में पहला यूनिवर्स बना कॉप यूनिवर्स पिर वायारफ के दिमाग की बत पी जली और उसे लगा वाय नॉट स्पाई यूनिवर्स और उसने जबात को इतना जादा सीरियस्ली ले ले जतना कि CBSP के चुनिर अपने बोर्ट अच्छे सेट कर पाएगा या पर एकसाइट्पंट में गुर्गोबर कर देगा वर्ट वियूत है चलिए डिसकुस करते हैं YRF Spy Universe की स्काइटिक हुई 2012 से एक्था टाइगर से फिर 2017 में ताइगर जिन्दा है आईए 2019 में बॉर्ट 2023 में पठान और ताइगर त्री और इसके बाद पठान 2 असके बाद YRF की पर्स्पीमर स्पाई पल्म आएगी लेकिन उससे पहले आएगी वर्ट तिलहाल अभी तक ही फाइनल है तिलहाल अभी तक ही फाइनल है जिन्दी 5 मुवी अभी पाइपलाइन मेहना उसमें सबसे लास्ट में आएगी टाइगर बसेज पठान 2 की ओऊपर जिससे अपडेट आई है कि आल्या भट और शर्वरी वाग की स्पाई फाइफ पल्म की न में से जसाइडिया के साथ मेकर्द आगे बढ़ना चाहते हैं उत में आल्या भड को पठान की स्टुरेंट के कौर पर दिखाया जाएगा ताकि वन में शारुष्थान का क्यामियों रखा जा सके वहीं पठान तो में आल्या क्यामियों भी हो सकता है ऐसी थेवरी सामने आ रही हैं लेकिट वाई आरे को एक भात ख्यार प्रशना पड़ेगा वाईर मेकिंग का मूव लिए इसकी क्यारक्टर्स को ना इतना डेवलब दिखाया जाए कि वो बनावन की बिल्कुल भी नहीं लगे तिर्खोर रियल एक्स्पिरियंस देए ठीकि भाई रियल एक्स्पिरियंस बहुत सरूरी है क्यानियों की तरह ही रखा जाए क्यूंकि आल्या भट और शर्वरी वाग की स्पाई पल्म को शालुखान की बठान जोड़ा जा रहा है प्लान यह है कि आल्या भट और शर्वरी वाग के क्यारक्टर्स को पठान के स्टुडेंटाई फिरदाल दिये जाएंगे याने की पठान ने उन्हें इस जॉब के लिए ट्रीन किया है आदत्य चोप्रामनी पहली पीमल स्पाई बल में किसी भी तरह क पहले जाएंगे तो पिर उनकी कमी नशी रफना चाहते हैं इस पर हिप्रानी की हर समभव कोशिश हो रही है इसलिए फिल्म में शारुक खान ने क्यामयो जोडा जाएंगे ऐसे कि सारी लाइम लाइट एसारी ही ले जाएंगे तो फिर उनकी क्यामयों को टाइम बाउंड क करना जरूरी हो गया है आँगे क्योंकि इस तुई टाइम का इस बड़े बड़े स्कास को बागी बिना देता है यसे चौथी फिल्मों कि इसमें शारुक खान और आल्या भट साथ नजर आएंगे इससे पहले ये दोनों डियर जंदगी जीरो और ब्रहमास्त्र जैसी फिल में डागट कर चुके हैं शिवरवैल, बेसाब, डक्यास, अर्जून और अंजाम जैसी सर्मे बनाने वाले राभकुल रवैल के बेचे हैं आल्दया और श्रबरी बागवाली पर वार्टू के बाद और पठान्टू से पहले रूलीस होगी ताइकर चुनी कमसोर कमाई के बाद आदते चुप्रा सचेत हो गए हैं तुहने अपनी सबसे आंटेसिपेट पर टाइगर वसिस पठान को आगे खिर्का दिया है वो चाहते हैं कि सर्मान खान और शारुख खान की भीड़क से पहले उसकी मजबूस जमीन तयार के जाए और इस ही अनतीजा है पठान्ट इसकत के शूटिंग इस साल दिसम्बर से चुरू होनी है पठान 2 में टाइगर वाफ पठान के किर्दारों के बीच राग ठडेगी और इनकी फाइनल लडाई होगी टाइगर वसिस पठान में जो की 2027 मिलीज को सब्सक्ति हैं में हमादी बुला काद सभी क्यारक्टर्स आपको बता हो तो हमारे साथ जरूर शेर कीचेगा ताथी बीजिव अची लगी हो तो वीडियो को लाइग और शेर करें उनकी जाब 1987 में जब रॉबर्ट को फिर से वाशिंग्टन में वापस बुलाया गया और रॉबर्ट को उन्हीं तीन एजेंस का नाम देने वाले व्यक्ती को खोजने का टास्ट होपा किया इसका मतलब ये था कि उसे खुद को खोजने का टास्क मिला था रॉबर्ट हैंसन ने खुद को रिवील के बिना पूरा इंवेस्टिगेशन किया लेकिन इसके अलावा उसने 1988 में KGB के बारे में पूरी इंफरमेशन पढ़ी जिसमें उन सभी सोवियट एजेंस की लिस्ट शामिल थी जिन्होंने FBI डबल एजेंस के बारे में FBI से कॉन्टा फेलिक्स इंवेस्टिगेशन में फेल होने और इस इंवेस्टिगेशन के बारे में KGB को पता लगने से डबल एजेंस तो पकड़ने के लिए इंवेस्टिगेशन शरू हो Robert ने September 1989 में Soviet Union को उस सुरंग के बारे में बताया और अगले महीने 55,000 डॉलर्स की cash payment उसके हाथों में आगी और ऐसा दो बार हुआ था जब Robert ने Soviet को American Double Agents की पूरी लस्ती थी 1990 में Robert के brother-in-law जो एक FBI employee था उसमें FBI से सिफारिश की कि Robert की जासूसी के लिए साथी FBI agent के computer को hack कर लिया और एक classified document को print किया और इस document को साथी FBI agent के पास ले जाकर कहा system insecure था Robert के senior officer खुश नहीं थे और हुआने investigation शुरू किया end में officers ने उनके इस दावे पर विश्वास किया कि वो सिर्फ FBI के security system के flaws को प्रेजन कर रहे थे तो दोस्तों हो सकता है कि शारुक खान की पठान फिल्म में हमें ऐसा ही कोई impactful character देखने को मिल जाए शिकारी बना spy Frederick Fritz Jobber Duxain एक South African बोर और German soldier एक बड़ा शिकारी जर्नलिस्ट और जासूस थे First World War में वो जर्मनी के लिए एक spy और ring leader बन गए और इस दोरान उसने South America के पीछे हुए bombs की British merchant जहाजों में तोड़ फोड़ की और कई को नश्ट कर दिया Frederick ने कभी-कभी उस माल पर insurance खरी दी जिसे उसने उन जहाजों पर भीजा फिर उसने तोड़ दिया था और फिर नुकसान के लिए claim फाइल किया उन्हें the man who killed Kitchers के रूप में जाना जाता है क्योंकि उन्होंने दावा किया था कि उन्होंने HMS Ham Spire को दुबाने के रिए guidance दिया था जिस पर Lord Kitchener 1916 में रूप जा रहे थे हालागी जहाज के foreign six इस दावे को सपोर्ट नहीं करते है 1917 में New York में Federal agents ने पकड़ लिया था उन्हें और उन पर हत्या और भागे हुए कैदी होने का आरोप लगाया गया केवल एस बाद जो पिल्टेल ने वार टाइम अपराधों को आगे बढ़ाने से मना कर दिया तो फ्रेडरिक को छूड़ दिया गया आखरी बार उन्हें 1941 में पकड़ा गया था और जेल में डाल दिया गया था जब वो और डुकसिंट स्पाइड रिंग के 32 और मेंबर्स को नाजिय जर्मनी के लिए काम करने के आरोप में विल्लियम जी ने पकड़ा था विल्लियम जी एक FBI डबल एजिन्ट था फ्रेडरिक को बाद में युनाटक स्टेट्स के इतिहास में सबसे बड़ी जासुसी की सजा में दोशी ठहराया गया था वार के बीच में फ्रेडरिक ने अमेरीकी राश्वरपती ट्योडर रोजवेल्ट के बिग टाइम हंटिंग पर एक सलहकार के रूप में मूवी बिजनस में एक पब्लिसिस्ट के रूप में एक जॉर्नालिस्ट के रूप में एक फिक्शनल ऑस्ट्रेलियन वार हीरो के रूप में और न्यू यॉक में न्यू फूड सोसाइटी के हेड के रूप में काम किया बोर्ड वार के वक्त उन्हें ब्रिटिश सीना में स्काउट्स के हेड फ्रेडरिक रसल बर्न हैम को मारने का ओडर दिया गया लेकिन 1910 में उन्होंने बर्न हैम और रप्रिजेंटेटिव्स रॉबर्ट दोनों के साथ मिलकर अमेरिकी कॉंग्रेस की जासू से करने के लिए का जा सके ताकि मीट की भारी कमी को हल किया जा सके 64 साल के फ्रेडरिक इस बार भी नहीं बचे फॉर एन एजेंट्स रेजिस्ट्रेशन आक्ट के उलंगन करने के लिए उन्हें दो साल की सजा और डॉलर 2000 के जुर्माने के साथ 18 साल की जीन की सजा सुनाए गई थी उन्होंने साथ ही जर्मन जासूस हर्मन लैंक के साथ अपनी सजा शुरू की 1945 में फ्रेडरिक को उसकी फेलिंग फिजीकल और मेंटल हेल्थ के कारण मिसौरी के स्प्रिंग फील्ड के मेडिकल सेंटर में ट्रांसफर कर दिया गया 1954 में खराब हेल्थ के कारण 14 साल के बाद उन्हें ल जर्नलिस्ट और जासूस था फर्स वर्ल्ड वार में वो जर्मनी के लिए एक स्पाय और रिंग लीडर बन गए और इस दौरान उसने साथ अमैलिका में छीपे हुए बॉम्स की प्रिटिश मर्चेंट जहाजों में तोड़ फोड की और कई को नश्ट कर दिया फ्रेडरिक कि उन्होंने दावा किया था कि उन्होंने हम्स हेंप शायर की डुबाने के लिए गाइडेंस दिया था जिस पर लॉर्ड किचनर 1916 में रूस जा रहे थे हलां कि जहाज के फ्रेंसिक्स इस दावे को सपोर्ट नहीं करते हैं 1917 में न्यू यॉक में फेडरल एजेंस से पकड़े जाने के बाद उन्होंने दो साल तक पैरलाइस होने का नाटक किया और भागने के लिए अपने जेल की सलाखों को पाड़ दिया 1932 में उन्हें फिर से New York में Federal Agents ने पकड़ लिया और उन पर हत्य और भागे हुए कैदी होने का आरोप लगाया किवल इस बार जब Britain ने वार टाइम अपराधों को आगे बढ़ाने इसमें मदा कर दिया तो Frederick को छोड़ दिया गया आखरी बार उन्हें 1941 में पकड़ा गया था और जेल में डाल दिया गया था जब वो और ड्यूक सेन स्पाइरिंग के 32 और मेंबर्स को नाजी जर्मनी के लिए काम करने के आरोप में विलियम जी ने पकड़ा था विलियम जी एक FBI डबल एजेंट था फ्रेडरिक को बाज में यूनाइटेट स्टेट में इतिहास से सबसे बड़ी जासूसी की सजा में दोशी ठहराया गया था वार्स के बीच में फ्रेडरिक ने अमेरी की राश्प्रिपती थियोडर रूसविल्ट के बिग टाय्म हंटिंग पर एक सला стар कार के रूप में मूवी बिजनस में एक Publicist के रूप में, एक Journalist के रूप में एक Fictional Australian War Hero के रूप में और New York में New Food Society के Head के रूप में काम किया वोर वोर के वक्त उन्हें British सेना में Scouts के Head Frederick Russell Burnham को मारने का ओर्डर दिया गया था नेकि 1910 में उन्होंने पर्न हैम और रिप्रेजेंटेटिव रॉबर्ट दोनों के साथ बिलकर अमैली कॉंग्रेस की जासूसी करने के लिए काम किया ताकि दरियाई घोडे के इंपोर्ट के लिए इन्विस्ट किया जा सके ताकि मीठ की भारी कमी को हल किया जा सके। 64 साल के फ्रेडरिक इस बार भी नहीं बचे। फॉरन एजेंट्स रिजिस्ट्रेशन आक्ट के उलंगन करने के लिए उन्हें 2 साल की सजा और 2000 डॉलर के जुर्मान के साथ 18 साल की डेल की सजा सुनाई गई थी। उन्होंने साथ ही जर्मन जासूस हर्मन लैंग के साथ अपनी सजा शुरू गी। 1945 में फ्रेडरिक को उसकी फेलिंग फिजिकल और मिंटल हिल्थ के कारण मिसौरी के स्प्रिंग फील्ड के मेडिकल सेंटर में ट्रांसफर कर दिया गया था। 1954 में खराब हिल्थ के कारण 14 साल के बाद उन्हें रिहा कर दिया गया। 24 माई 1956 को नियू दोस्तों शारुक खान के फिल्म पठान को लेकर बवाल मचा हुआ है। फिल्म पठान का एक गाना कुछ दिनों पहले रिलीस किया गया था। उस गाने का नाम बेशर्म रंग है। और फिल्म में एक्ट्रस दिपिका पादुकोन द्वारा पहने गए भगवारं के बिखनी को लेकर फिल्म को सूशल मीडिया पर काफी ट्रोल किया जाने लगा। लोगों ने फिल्म को लेकर कई मीमस भी बना डाले। दोस्तों जिसके बाद कई संगठनों ने फिल्म पर आपत्ती जताते हुए इसे बॉयकॉट करने की मांग की है। हाल ही में सेंसर बोर्ट ने फि 30 क्रोर के आस पास रही है दोस्तों शारुक खान के फिल्म पठान ने जर्मनी में रिकॉर्ट तोड बुकिंग की है वहीं शो के पहले दिन के सभी शोज हाउस कुल जा रहे है इससे ये बात तो साफ है दोस्तों कि शारुक को ऐसे ही नहीं ग्लोबल स्टार माला जाता है उनक के मेकर्स के लिए एक अच्छी खबर है पठान फिल्म की एडवांस बुकिंग जर्मनी में 28 दिसंबर को शुरू की गई थी जिसमें फिल्म रिलीज के पहले दिन के सभी शोज की एडवांस बुकिंग हाउस कुल है इस रिस्पॉन्स को देख कर ये बात तो साफ है कि फिल दोस्तों फिल्म को लेकर सेंसर बोड के अध्यक्ष प्रसून जोशी ने फिल्म के मेकर्स को पठान में जरूरी बदलाव के साथ रिलीज से पहले इसे सम्मिच करने को कहा है फिल्म के गाने बेशर्म रंग के साथ फिल्म से कुछ सीन्स भी हटाने की नसीहत दी गई है दोक्तर पाथर को डोक्तर सूरज को मैं बंदरा साल से जानती है वो बिट्रे नहीं करेंगा तो आदमी पर सो मरा उसे में चानीस साल से जानता है साल तो डिजन सीम तो वर्क फर मी दिव्या किस ग्लैमरस लुप में नजर आए देपिका और शारुक तब हो रहा है न्यू सॉंग रिलीव क्या है गाने का टाइटल हेलो फ्रेंट्स मैं शूरूती और आप देख रहे हैं आपका अपना पसंदीदा चैनल बॉल ग्रैड स्टूडियो दोस्तो शारुक खान की अपकमिंग फिल्म बठान सुर्चों में है किंखान अपने इस फिल्म को प्रमोट करने में चुटे हुए है जैसा कि पहले से तै था कि फिल्म के ट्रीनर से पहले इसके गाने रिलीस किये जा रहे है फिल्म के पहले रिलीज गाने बेशर्म रन को लेकर विवाद बलकरार है कई धर्मिक संगठनों के लोग इस पर अपत्ती जताते हुए गाने से कुछ सीन हटाने की दिमांड कर रहे है और गाने को अशलील बताते हुए बॉयकॉर्ट ट्रेंड भी चला रहे है इन विवादों के बीच पठान का दूसरा गाना जुमेज जो पठान का पोस्टर रिलीस कर दिया गया है दोस्तों रिलीस किये गए पोस्टर में शारु खरदीती का साथ में नजर आ रहे है गाने के पोस्टर को देख सर लगता है कि ये गाना भी दर्शकों का जम कर मनुरंजन करने वाला है गाने में किंग खान का स्ट्राइल और उनके चेहरे का एक्स्प्रेशन काफी अट्रैक्टिव लग रहा है ग्लैक ड्रेस में दिपिका भी ग्लैमरेस नजर आ रही है दोस्तो गाने के पोस्टर को दोनों के फैंस पसंद कर रहे हैं इसे सूशल मेडिया पर जम कर शेयर भी किया जा रहा है गाने के रिलीज होने के बाद पता चलेगा कि लोग इसे कितना फसंद कर रहे है या इसे लेकर भी किसी तरह का विवात खड़ा हो जाता है फिलहाल शारुक और दिपिका के फैंस गाने की रिलीज का बेस अबरी से इंजिजार कर रहे है दोस्तों आपको बता दे कि शारुक की फिल्म पठान 25 जन्वरी को सिनिमा घरों में रिलीज की जाएगी इस फिल्म में दर्शकों को एक बर फिर शारुक और दिपिका की खूबतूरत जोड़ी देखने को मिलेगी शारुक पठान में एक्शन किरदार में नजर आएंगे इस फिल्म में जॉन अब्रहम भी दमदार रोल में नजर आने वाले है तो दोस्तों आपको इस फिल्म का कितना इंतिजार है हमें कॉमेंट सेक्शन में जरूर बताइए हम फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ तब तक के लिए जाते जाते आप इस वीडियो को कर गीजे लाइक और शेयर चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए मुझे दीजे जाज़त नमस्कार लोग और वेलकम तो बॉलिग्राड स्टूडियूज दोस्तों बॉलिवड एक्टर शारू खान और दीपी का पादुकोर की फिल्म पठान इन दिनों खूब सुर्क्या बटोर रही है सुर्क्या कई वज़ा से है सबसे पहले तो कॉन्ट्रवर्सी की बात कर लें सबसे बड़ी एक्शन वाली फिल्म आने जा रही है लेकिन इसी के साथ इस साल कुछ और बैतरीन फिल्म यश्राज प्रोडक्शन की तरफ से रिलीज होने वाली है और इस बात का अलाम खुद YRF यानि की यश्राज फिल्म से ने किया है दरसल देखा जा तो YRF प्रोडक्शन की तरफ से एनांस्मेंट की गई है कि वो YRF Spy Universe लाना चाहते है Spy Universe का हिस्सा कई और फिल्में भी होने वाली है इसमें Bollywood के दबंग यानि के सलमान खान के फिल्म टाइगर के अलावा एक्टर्स रितिक रोशन के फिल्म वार भी शामिल है वही पठान के ट्रोलर के साथ ही YRF के Spy Universe के लोगों को रिलीज किया जा सकता है ऐसे में कहा जा रहे है कि YRF अपना Spy Universe ला सकता है जिसमें और भी बहुत से फिल्में बन सकती है बढ़ देखे जो दोस्तों तो ट्वीटर पर हिमेश का है एक ट्वीट वाइरोल हो रहा है उन्होंने लिखा इस ट्वीट में इसके बाद फिल्मों की लिस्ट है सबसे पहले 2012 में एक था टाइगर है 2017 में टाइगर जिंदा है 2019 में वार 2023 में पाठान and again सल्मान खान के फिल्म 2013 में टाइगर 3 रिलीज होगी उसके आगे लिखा कि इसके अलावा भी कई और फिल्म में आगे आने वाले टाइम में हमें देखने को मिलेगी और वो सभी वाइर अरफ स्पाई उनिवर्स का हिस्सा रहेंगी देखे ज़े दोस्तों तो वाइर अरफ और आदित्यों जोपड़ा के लिए साल 2022 काफी निराश जनक रहा था बीते साल उनकी कई बड़ी फिल्में सिनेमा गोर में रिलीज हुई जिनमें शमशेरा, जेक्षपाई, जोड़दार और रामिर खान की लाल सिंग चटा शामिल थी ये तीनों ही फिल्में यश्राज बैनर के तले बनी थी लेकिन बॉक्स ओफिस पर अपना जलवा दिखाने में ये तीनों ही फिल्में नाकामियाब रही यही वज़ए कि यश्राज फिल्म अब अपनी एक अलग स्पाई उनिवर्स लेकर आ रहा है जिसकी शुरुआत पठान यानि कि शारुखान के साथ होगी अब देहना हुआ कि क्या इस स्पाई उनिवर्स में धूम सिरीज भी शामिल होगी तो कि खबरे आएं कि स्पाई उनिवर्स में धूम सिरीज भी शामिल होगी और अगर ऐसा होता है तो सच में बहुत बड़ा धमाका होने वाला है बॉक्स ओफिस पर और वाई रफ के तरप से बॉलिवुड में बल आपको क्या कहना पठान के बारे में और इस स्पाई उनिवर्स के बारे में नीचे कमिल बॉक्स में अपनी अपनी रायस जरूर शेयर करें अबर आ रही है जिससे फैंस खुशी की मारे उचल पड़ेंगे दरसल बुद्वार को म्यूजिक डिरेक्टर विशाल दिलानी ने पठान को लेकर ट्वीट किया जिसके बास सोचल मीडिया पर फैंस के पोस्ट की बार उमर पड़ी आपको बता दे विशाल शेखर ने एक खबर को शेयर किया है जिसमें शारू की पठान को लेकर जानकारी दी गई है पठान में म्यूजिक डिरेक्टर की जोड़ी विशाल शेखर का नाम जुड़ चुका है इस खबर में ये भी कहा गया है कि कैसे शारू खान के लिए ये जोड़ी लखी है और फिल्म पठान के लिए सूपर हिट होने के चांस को बढ़ा रही है इसी खबर को लेकर विशाल दिल्लानी ने रियाक्शन दिया औरोंने कहा पिछले कोई आंक्डे महत्वर नहीं रखते नहीं आने वाले आंक्डे महत्वर रखते हैं खास बात ये है कि पूरी दुनिया शारू खान को दोबारा देखने के लिए बेसबरी से इंतसार कर रही है ऐसे में हम इस शानदार फिल्म में बहतरीन गानों पर काम कर रहे है और वाकए इस वक्त पूरी दुनिया लगाता रहे शारू का इंतसार कर रहे है क्योंकि तीन साल से बड़े परदे पर नहीं दिखे हैं शारू और वहीं विशाल दलानी ने इस ट्वी से ये भी कनफर्म कर दिया है कि वो इस फिल्म में काम कर रहे हैं इससे पहले भी विशाल और शेखर की जोड़ी शारु खान के लिए लखी चाम साबित हुई है जैसे कि चैन्नाई एक्सप्रेस में 1,2,3,4, Get on the Dance Floor वाला म्यूजिक हो गया फिर Ready, Study और Happy New Year में भी उन्होंने ही म्यूजिक दिया था तो बहुत लखी चाम माना जाता है शारु खान के लिए और Happy New Year की बात कर रहे हैं चैन्नाई एक्सप्रेस की दोनों ही 200 फिल्म निगरी थी शारु खान की वैसे सिर्फ विशाल शेकर ही नहीं बलकि पूरी जो भी मेकर से वो भी करियर बेस्ट फिल्म बनाने में जुटे हुए शारु खान की से क्योंकि ये श्राज बैनर्स ने भी कहा है कि हम इस फिल्म को ऐसे है क्या वाज़ है डॉक्टर साहब तब ये तो ठीक से नहीं है इस आपके धंदे में वो शूल वारा रूम चलता है तुमारे धंदे में क्या शारुक और गौरी खान की मननत पूरी नहीं हुई हेलो फ्रेंज आप देखरें बॉलिग्राफ स्टूरियो जोसो आरियन खान की रहाई को लेकर शारुक और गौरी का इंतजार और भी लंबा होता जा रहा है बॉलिवुट के सबसे बड़े सुपुस्टार के लाजले आरियन खान की समातर स्याचिका सेशन्स कोट से भी खारिज हो चुकी है बुद्वार को जज वीवी पार्टिल ने दो पहर बाद करीब दो बचकर 45 मिनट पर इस मामले में अपना फैसला सुनाया इससे पहले 14 अक्टूबर को मामले में दो पक्षों की जिक्र पूरी होई थी और जज ने अपना फैसला सुरक्षित रखिया था बुद्वार को कानूनी जानकार से लेकर फैंस को भी यही उमीद थी कि जज आर्यन के रिहाई को लेकर बड़ा फैसला सुनाएंगे लेकिन ऐसा होना सका दिल्चस बात ये भी रही कि पांच दिन से अधिक वक्त लेने के बाद जज बीवी पटेल और कोट रूम में मौज़ूद लोग भी हरान थे उनके जजच्मन से उन्होंने आकर सिर्फ दो शब्द कहे और इन दो शब्दों ने शाहरुग गौरी की मननत को चकना चूर कर दिया आपको बता दे बुद्वार को तैस समय के साब से करीब 11 बज़े जज बीवी पाटेल पोट रूम में पहुँचे वहाँ पहले से आर्यन खान के वकील आमित देसाई और सतीश मानशिंदे के जूनियर भी मौजूद थे NCB की तरब से ASG अनिर सिंग या अदवैत सेथना तब कोट में नहीं पहुँचे थे जज वीवी पाचिल ने आने के साथ ही रूटीन मैटर्स की सुनवाई शुरू की बताया गया कि आर्यन खान की जमानत का मामला 22 वे नमबर पर लिस्टेड है इस बीच कोट में सतीश मानशिंदे भी आ गए शारुखान की मैनेजर पूजा ददलानी भी कोट में पहुची और NCB के वकील भी आ गए दोपहर 12 बजे तक कोट में लिस्टेड 14 मामलो का निपदारा हो चुका था बताया गया कि आरियन खान के इस पर दोपहर लंच के बाद 2 बज़ कर 45 मिनट पर फैसला सुनाए जाएगा लंच के बाद ऐसा ही हुआ करीब 2 बज़ कर 45 मिनट पर वी वी पार्टिल पॉटरू में पहुचे और सिर्फ दो शब्दों में ऑपरेटिव ओर सुनाया और आरियन के साथ ही वाकी दो आरूपियों अरबाग और मुनमुन की जमानत याजिका भी खारिश कर दी गई पॉट्रूम के अंदर जज़ के इन दो शब्दों में गहमगर्मी बढ़ गई उजद अदलानी ने फोन कर शारुखान और गौरी को तक्कल खबर दी जाहिर तोर पर जज़ वीवी पाचिल के इन दोनों शब्दों ने सत्रा दिनों की उस मननत को चकना शूर करके रग लिया जो शारुख और उपर वाले से लगातार मांग रहे थे लेकिन कानूनी लड़ाई यहां खत्म नहीं हुई है आडियन के वकीरों को अब जमानत के लिए बोमबे हाई कोर्ट का दर्वाजा खटकादाना होगा लेकिन उससे पहले सबसे जरूरी है कि सेशन्स अदालत के ओर्डर कॉपी ऐसा इसी लिए क्योंकि ओर्डर कॉपी देखने के बाद ही यह सबस्ट हो सबगेगा कि स्कोट से किस आधार पर जमानत की आचेका खारिस की गए है कि किसी को नहीं पता कि किस आधार पर की गए है अब देखना हो गदो तो कि कम यह सब होगा अम्यजान कहती थी कोई धंदा छोटा नहीं होटा दंदे से बड़ा कोई धन्म नहीं हो जो धंदे के लिए सही वो सही कि शूटिंग आखिर क्यों आर्यन को अब राम का पिता कहने लगे थे लोग शारुक ने इस पर कैसे रेक्टिया था हेलो फ्रेंड्स आप देखें बॉलिग्राफ स्ट्यूडियोज दोसों इन दिनों शारुक खाण के बेटे आर्यन कान बहुत जञादा मुश्किलों में फस्च चुके हैं दो अक्चुबर के बात से वो सलाखों के पीछे हैं पूरी फैमली बहुत ज़्यार्य लुस्टप हो चुकी है सबसे ज़ादा शारुक और उनका काम रुक चुका है पूरी तरह से तीन प्रजेक्स कर रहे थे पठान की शूट रुकी हुई है लेकिन कहा जा रहा है कि जल से जल शारुक अपने बेटे को बेल दिला देंगे और जल ही पठान का शूट शूट करेंगे आपको बदादे कि controller के बारे में शारुक खान ने जिक्र किया था कि कैसे उनके सबसे छोटे बेटे अब्राहम का पिता बना दिया था आर्यन खान को आपको बदादे शारुक खान की बच्चो और उनके बीच के अंतर के बारे में समझा दे जैसा कि आप जाते है कि आर्यन、 शारुक और गौरी खान के बड़े बेटे आर्यन का जन्म 1997 में हुआ था यानि कि वो 24 साल के है इसके बाद उनकी बेटी सोहाना का जन्म हो है जो कि 2000 में पैदा हुई 21 साल की है और 13 साल बाद शारुक और गौरी बेटे अबराम की पैरेंट्स बने इस तरह के अफवाह से उन मेरा बेटा 19 साल का है आज भी अगर कोई उसे हेलो बोलता है तो तुरंट पलट कर कहता है भाई मेरे पास तो योरोप का ड्राइविंग लाइसेंस भी नहीं है और अतलब है कि शारुखान और गौरी खान ने सरोगेसी के जरी अमने तीसरे बेटे को जन्म दिया अबराम क चारीसवे हपते की वजए 34 हपते में हो गया था जन्म के बाद अमराम कुछ समय के लिए अस्पताल भी रहे थे कि क्या वाद है डॉक्टर साहब तब यह तो ठीक्चेन है कि अज़ाब के खंटेमें के लिए क्या शारुक और गौरी खान की मनत पूरी नहीं हुई हेलो फ्रेंड्स आप देखरें बॉलीवराफ स्ट्यूरियो जोसो आरियन खान की रहाई को लेकर शारुक और गौरी का इंतजार और भी लंबा होता जा रहा है बॉलीवुट की सबसे बड़ी सुपुस्तार के लाजले आरियन खान की समादत याची का सेशन्स कोट से भी खारेज हो चुकी है बुद्वार को जज वीवी पाटिल ने दो पहर बाद करीब दो बच कर पैतालीस मिनट पर इस मामले में अपना फैसला सुनाया इससे पहले 14 उक्चुबर को मामले में दो पक्षो की जिक्र पूरी हुई थी और जज ने अपना फैसला सुरक्षित रख लिया था बुद्वार को कानूनी जानकार से लेकर फैंस को भी यही उमीद थी कि जज आरियन के रिहाई को लेकर बड़ा फैसला सुनाएंगे लेकिन ऐसा हो ना सका दिल्चस बात ये भी रही कि पांच दिन से अधिक वक्त लेने के बाद जज बीवी पटेल और कोट रूम में मौझूद लोग भी अहरान थे उनके जज़्चमन से उन्होंने आकर सिर्फ दो शब्द कहे और इन दो शब्दों ने शाहरु गौरी की मननत को चकना चूर कर दिया आपको बता दे बुद्वार को तैस समय के साब से करीब ग्यारा बजे जज बीवी पाटेल पोट रूम में पहुचे वहाँ पहले से आर्यन खान के वकील अमित देसाई और सतीश मानशिंदे के जूनियर भी मौजूद थे NCB की तरब से ASG अनिर सिंग या अदवैत सेथना तब कोट में नहीं पहुचे थे जज बीवी पाचिल ने आने के साथ ही रूटीन मैटर्स की सुनवाई शुरू की बताया गया कि आर्यन खान की जमारत का मामला 22 वे नमबर पर लिस्टेड है इस बीच कोट में सतीश मानशिंदे भी आ गए शारुख खान की मैनेजर पूजा ददलानी भी कोट में पहुची और NCB के वकील भी आ गए दोपह 12 बज़े तर कोट में लिस्टेड 14 मामलों का निप्दारा हो चुका था बताया गया कि आरियन खान के इस पर दोपहर लंच के बाद 2 बज़ कर 45 मिनट पर फैसला सुनाया जाएगा लंच के बाद ऐसा ही हुआ करीब 2 बज़ कर 45 मिनट पर वीवी पार्टिर बाटरू में पहुचे और सिर्फ 2 शब्दों में ऑपरेटिव ओर सुनाया उन्होंने सिर्फ दो शब्दों में कहा देर रिज़त थे और जैसे ही उन्होंने कहा वाकर सबके दिल थम गए जज़ सिर्फ इतना कहकर वहां से चले गए वकीलों को बताया कि ये ओपरेटिव ओर्डर है और आजन के साथ ही वाकी दो आरूपियों अरबार और मुन्मुन की जमारत याचिका भी खारिश कर दी गई कौच्रूम के अंदर जज़ के इन दो शब्दों में गहमा गहमी बढ़ गई उजद अदलानी ने फोन कर शारूखान और गौरी को तकल खबर दी जाहिर तोर पर जज़ वीवी पाचिल के इन दोनों शब्दों ने 17 दिनों की उस मननत को चखना शूर करके रग दिया जो शारूख और उपर वाले से लगातार मांग रहे थे लेकिन कानूनी लड़ाई यहां खत्म नहीं हुई है आर्यन के वकीलों को अब जमानत के लिए बॉम्बे हाइपोर्ट का दर्वाजा खतका दाना होगा करें उसे पहले सबसे जरूरी है कि सेशन अदालत के ओडर कॉपी ऐसा इसी लिए क्योंकि ओडर कॉपी देखने के बाद ही यह सबस्त हो सगेगा कि सोट से किस आधार पर जमानत कि आजिका खारेश की गई है क्योंकि किसी को नहीं पता कि किस आधार पर की गई है अब शारुखान की पच्छान को क्यो विशाल ददलानी ने बताया सुपर डूपर हेट क्या यही वो फिल्म है जो धमाकिदार कमबैक करेगी शारुखा क्या होने वाली है फिल्म की खास बाते हेलो फ्रेंड्स आप देख रहे हैं बॉली ग्रास वीडियोज मैं सोनी कज्यार शारुख की पच्छान का जब से अलान हुआ है तब ही से फिल्म लगातार चर्चाओं में है फिल्म का बजट, फिल्म की कास्टिंग, फिल्म की शूटिंग से लेकर हर छोटी भड़ी खबर सामने हाती ही रहती है और सुर्कियों मिच्छा जाती है दिपिका पदगोन और शारुख की पच्छान से एक बार फिर से ऐसी ही खबर आ रही है जिससे फैंस खुशी की मारे उच्छल पड़ेंगे दरसल बुद्वार को म्यूजिक डिरेक्टर विशाल दर्लानी ने पठान को लेकर ट्वीट किया जिसके बास सोचल मीडिया पर फैंस के पोस्ट की बार उमर पड़ी आपको बता दे विशाल शेखर ने एक खबर को शेयर किया है जिसमें शारू की पठान को लेकर जानकारी दी गई है पठान में म्यूजिक डिरेक्टर की जोड़ी विशाल शेखर का नाम जुड़ चुका है इस खबर में ये भी कहा गया है कि कैसे शारुखान के लिए ये जोड़ी लखी है और फिल्म बठान के लिए सूपर हिट होने के चांस को बढ़ा रही है इसी खबर को लेकर विशाल दिल्लानी ने रियाक्शन दिया औरोंने कहा पिछले कोई आंक्डे महत्व नहीं रखते नहीं आने वाले आंक्डे महत्व रखते हैं इस बात ये है कि पूरी दुनिया शारुखान को दोबारा देखने के लिए बेसबरी से इंतसार कर रही है ऐसे में हम इस शांदार फिल्म में बहतरीन गानों पर काम कर रहे हैं और वाकई इस वक्त पूरी दुनिया लगाता रहे शारुक का इंतिसार करी है क्योंकि तीन साल से बड़े परदे पर नहीं दिखे हैं शारुक और वहीं विशाल दलानी ने इस ट्वी से ये भी कनफर्म कर दिया है कि वो इस फिल्म में काम कर रहे हैं इससे पहले भी विशाल और शेखर की जोड़ी शारुखान के लिए लगी चाम साबित हुई है जैसे कि चैन्नाई एक्सप्रेस में 1,2,3,4, get on the dance floor हाला, music हो गया, फिर ready study और happy new year में भी उन्होंने ही music दिया था, तो बहुत लगी चाम माना जाता है शारुखान के लिए और happy new year की बात करी है चैन् पूरी जो भी maker से वो भी career best film बनाने में जुटे हुए इंशारुखान की से क्योंकि ये श्राज बैनरस ने अमी जान कहती थी, कोई धंधा छोटा नहीं होगी, धंधा से बड़ा कोई धंधा नहीं होगी जो धंधे के लिए सही वो सही तो तु धंधा बुलता है ना crime शारुख सल्मान नहीं तो किस अक्टर की दिवानी थी दिपिका, किसकी फोटो किस करके रोज रातों को सोया करती थी कब रिलीज होगी दिपिका की पठान हेलो फ्रेंट्स, आप देखें बॉलिग्रास स्टूडियो जोस्तो अक्टर और अक्टरस को लेकर हर किसी की अपनी पसंद होती है और उस पर क्रश भी होता है कोई बॉलिवुद के किंग शारो खान का दिवाना है तो कोई सल्मान खान तो कोई अमिता कोई हेमा माली निनक का दिवाना है तो कोई कट्रीना कैफ का ऐसे में आपको बता दे कि डिपिका पदकॉन बचपल से किस की दिवानी थी और किस पर ख्राश था और कई लोगों का जवाब होगा कि सल्मान खान या शारो खान क्योंकि इन्हीं आक्टर्स की फैन फोलिंग इतनी जादा है और इन्हें लोग प्यार भी बहुत जादा कर Leonardo DiCaprio थे जिहां Leonardo की बहुत सारी फोटो देपिका की पास थी रोज वो तस्वीरे लेकर सोती थी और उन्हें किस भी क्या करती थी फिलहाल आप जानते कि पठान का शूट रुका पड़ा है शूट शुरू हो जुका था सब कुछ तयार था देपिका ने जॉइन का लिया आने वाले थे लेकिन बीच और बीच में जो हुआ वो किसी को भी पसंद नहीं आ रहा और शारुक बहुत साथा दिल से परेशान है क्योंकि अब ही उनके साहब जादे आरियन खान जेल की सलाखों के पीछे और कोई भी पिता ऐसे में कितना दुखी होगा आप खुद ही सम अमी जान कहती थी कोई धंदा छोड़ा नहीं होगी धंदे से बड़ा कोई धंद नहीं हो जो धंदे के लिए सही हो सही शारुप सल्मान नहीं तो किस अक्टर की दिवानी थी दिपिका किसकी फोटो किस करके रोज रातों को सोया करती थी कब रिलीज होगी दिपिका की पठान हेलो फ्रेंट आप देखे बॉलीग्रास टूडियो जोस्तो अक्टर और अक्टरस को लेकर हर किसी की अपनी पसंद होती है और उस पर क्रश भी होता है कोई बॉलिवुड के किंग शारो खान का दिवाना है तो कोई सल्मान खान तो कोई अमिताप कोई हेमा माली निनक का दिवाना है तो कोई कट्रीना कैफ का ऐसे में आपको बताते हैं कि दिपिका पठान बचपर से किसकी दिवानी थी और किस पर ख्राश था और कई लोगों का जवाब होगा कि सलमान खान या शारो खान क्योंकि इनी आक्टर्स की फैन फोलिंग इतनी ज़ादा है और इन्हें लोग प्यार भी बहुत ज़ादा करते हैं लेकिन दिपिका पदकॉर्ण इन दोनों में से किसी को भी पसंद नहीं करती थी प्यान नहीं करती थी मतलब इनकी फैन नहीं थी बचपन से बचपन से वो किसी और की फैन थी तो आपको बता दे ये और को ही नहीं विल्कि टाइटैनिक स्टार लियोनाडो डिकैप्रियो थे जी हाँ लियोनाडो की बहुत सारी फोटो दिपिका की पास थी रोज वो तस्वीरे लेकर सोती थी और उन्हें किस भी क्या करती थी फिल्हाल आप जानते कि पठान का शूट रुका पड़ा है शूट शुरू हो जुका था सब कुछ तयार था दिपिका ने जॉइन का लिया जॉन ने जॉइन का लिया टाइगर यानि के सलमान खान आने वाले थे लेकिन बीच और बीच में जो हुआ वो किसी को भी पसंद नहीं आ रहा और शारुक बहुत जादा दिव से परेशान है क्योंकि अब ही उनके सहाब जादे आरियन खान जेल की सलाखों के पीछे और कोई भी पिता ऐसे में कितना दुखी होगा आप खुद ही समझ सकते हैं इसलिए शारुक पठान का शूट कंटीनू नहीं कर पा रहे और दिपिका भी इसलिए लाचार हो गए घंदा बूलता है ना क्राइम ये दो जंदा बन कर ले वरना सांस लेना भी मुश्किक हो गुजरात की हवा में वेपार है साहिद तेरी सांस तो रूप लेकिन अस हावा को कैसे लोगे कब रिलीज होगी शारुकान की पठान क्या खत्रे में है आरियन खान की जान हेलो फ्रेंज आप देखरें बॉलीब्रा स्टूडियोज दोस्तो बॉलीवर्ड फिल्म सार शारुकान की बेटे आरियन खान की जमानत याचिका पर मुंबई की अपना फैसला सुरक्षित रख लिया है जिसकी वजह से अभी आरियन खान को मुंबई की और्थर रोड जेल में छे दिन और बिताने हैं आरियन खान की जमानत याचिका पर NCB ने अपनी तरब से कड़ी दलीने रखते हुए अदालत से गुहार की थी कि उन्हें बेल ना दी जाए इस मामले में कोट में लगातार दो दिन चली सुनवाई के बाद कोट ने जमानत याचिका पर फैसला 20 अक्टूबर तक के लिए सुरक्षित कर लिया है कोट के आदेश के बाद सोशल मीडिया पर लोग इस मामले पर अपनी अपनी राय रख रहे इस बीच बॉलिवे सितारों की अपनी ट्वीट के जरीए क्लास लगाने वाले एक्स बिग बॉस कॉंटेस्ट एंड क्यार के ने सोशल मीडिया पर कुछ ऐसा क्या हा जिससे हर कोई दम गया हर किसी का कलेजा फट गया क्यार के ने ट्वीट कर लिखा NCB आरेन खान को जेन में 20 ओक्टूबर तक रखने में सफल हुई मतलब आरेन खान को नर्क देखना होगा नीद है कि वो इस असरहनी दर्द को बहादूरी से बंदास करे मेरी प्रातना है उसके साथ है क्योंकि इसके जिन्देगी खतरे में है इससे पहले भी बॉलिवर आक्टर और एक्स बिक बॉस कंटेस्ट हैं के आरेन के ने शारुक के बेटे आरेन खान के खिलाफ हो रही कारवाई के खिलाफ अपना रोश दिखाया था और शारुक खान के बेटे आरेन खान को एंसीबी ने दो ऑक्टूबर को मुंबई से गोवा जा रहे है क्रूज में बकरा था और बहुत ज़्यादा मुश्किले बढ़ गई है दोस्तों शारुक खान की उन्होंने पच्छान की शूट भी रोग दी है और लगाता दीले हो रहा है और अब अगले साल तक पोस्पोन हो चुकी है इस फिल्म अब देखना होगा कि आरेन खान कब जेल से निकलेंगे क्यो और गौरी खान बहुत ज़्यादा परेशान है अब देखना होगा क्या वाद है डॉक्टर साहब अब यह तो ठीचे नहीं है कि आपके देने को सूल बाला बूल चलता है मैं इरनी मेरी सबान कर रिचाता हूँ देखजी इसको वह लेजा शाइजी कि अधिराद में कच्छी नीन से उठा दिया सुप्पा हुआ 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 है तब ये तो ठीक चेन है कौन है ऐसाब केका रुप्लेस्मिन्ट इन दम मूवी पठान ट्रियंका ने किसे मूवी पठान में किया रुप्लेस जौन का मिलन वारा लोल है किस पर सुटबल नवश्कार दोस्तों स्वागतिया आपका बॉलग्राग स्टूडियोज में मैं हूँ आपकी होस्ट और दोस्ट शुती दोस्तों कभी-कभी हम लोग ही सोचने लगते है कि किसी फुम में कोई-कोई कारेक्टर वैसा हमें दिखा नहीं जैसा हमने एक्सक्ट किया था और जब हमें ये फीलिंग आने लगती है तब हमारे दिमाग गहरने लगते हैं वो तो तोट्स कुछ ऐसे होते हैं एसार के जोन और दिपिका की जगा मूवी पठान में तो आईए हम आपके इस क्वेशन को आंसर कर देते हैं बिल्कुल ओनेस्टी और फाक्ट के साथ अगर पठान मूवी के एक स्मॉल रंडाउन दिया जाए तो उस मूवी को डारेक्ट कर रहे हैं सिधार तान अंदर ये मूवी ये श्राज़ फंस के बानर के अंदर बनाई जा रही है इस मूवी में स्टार कर रहे हैं सार के जॉन इब्राहम और दिपिका पाड़कॉन ये एक वोलिन वस्स कॉप मूवी होने वाली है अब बात की जाए इस मूवी में कौन सार के की जगा ले सकता है जो पठान में हो तो पहला नाम आता है रुतिक रोशन का हाँ दोस्तों जब भी ये कॉंसेट अब विलिन वस्स पुलीस और सीक्रिट एजिन लोग सुनते हैं पहला नाम उनके निमाग में रुतिक रोशन का ही स्ट्राइक करता है रुतिक ने आदे से ज्यादा जो रोल किये हैं वो या फिर तो किसी कॉप के है या एजिन्ट के जो कि उनको बॉलिवुड में एक सूटेबल आर्टिस बनाता है फोर एनी मुवी जिसमें कॉप एंड विलन की स्टोरी हो लोग ये बात बिना जिजग के कह सकते हैं कि ऐसा के कि जगह अगर कोई भी आक्टर मुवी पठान में ले सकता है तो वो है रुतिक रोशन अब आज आते हैं जॉन के कारेक्टर पर ये बात यहां नोट करने वाली है कि जॉन पठान में एक नेगटिव रोल प्ले करेंगे अगर हम जॉन के विलन वाली इमिज को याद करें तो वो हमें मुवी रेस में अच्छे से देखने के लिए मिल गई थी इसलिए वैसा कोई विलन डूड़ने तो सिर्व एक इंसान का नाम दिमाग में आएगा और वो है सैफ अली खान आप लोगों में से जिसने भी तनहा देखी होगी उसमें सबने सैफ का नेगटिव रोल तो देखा ही होगा जो की काफी सिर्मलर था जॉन की रेस के नेगटिव रोल से ओनी माइनर चेंजिस था अकॉरिंट तो स्क्रिप्टिस यह कहा जा सकता है कि मुवी पठान में अगर सैफ जॉन की जगव वलन का रोल करे तो वो भी काफी ज्यादा कमाल का लगेगा अब आईए दिपिका पर तो किसको आप से ऐस फीमल कॉप देखना पफन करेंगे फीमल कॉप का नाम सुनते ही सब को शायद से हमारी तरह एक ही नाम याद आएगा और वो है प्रियंका चोपर जॉनस का फ्रियंका ने जॉन मुवी में जसा फीमल कॉप का रोल किया था उसका लेवल शायदा क्या वाज है डॉक्टर साब तब ये तो ठीक चेन है कौन है एसार के का रुपलेस्मिंट इन दा मुवी पठान ट्रियंका ने किसे मुवी पठान में किया रुपलेस्ट जॉन का विलन वारा लोल है किस पर सूटबल नवश्कार दोस्तों स्वागते आपका बॉल प्राट स्टूडियोज में मैं हूँ आपकी होस्ट और दोस्त शुती दोस्तों कभी-कभी हम लोग ही सोचने लगते है कि किसी फूम में कोई-कोई कारेक्टर वैसा हमें दिखा नहीं जैसा हमने एक्सपेक्ट किया था और जब हमें ये फीलिंग आने लगती है तब हमारे दिमाग गहरने लगते हैं वो तोस्त कुछ ऐसे होते हैं जैसे कि इस कारेक्टर की जगह कोई और करेटर हो सकता था या फिर कौन इस कारेक्टर की जगह सूटेबल रहता है ना तो आज हम ऐसे ही एक क्वेश्चन का अंसर करने जा रहे हैं जो कि आज की ओडियन्स काफी दिनों से पूछ रही थी फोट अपकमिंग मुवी और एसार के बिचिस पठान क्वेश्चन ये है कि कौन ले सकता है एसार के जोन और दिपिका की जगह मुवी पठान में तो आईए हम आपके इस क्वेश्चन को आंसर कर देते हैं बिलकुल ओनेस्टी और फाक्ट के साथ अगर पठान मुवी के एक स्मॉल रंडाउन दिया जाए तो उस मुवी को डारिक्ट कर रहे हैं सिधारतान अंदर ये मुवी ये शार्ज फिर्म के बानर के अंदर बनाई जा रही है इस मुवी में स्टार कर रहे हैं सार के जोन इब्राहम और दिपिका पाड़कॉन ये एक वुलिन वर्सिस कॉप मुवी होने वाली है अब बात की जाए इस मुवी में कौन सार के की जगा ले सकता है जो पठान में हो तो पहला नाम आता है रृतिक रोशन का हाँ दोस्तों जब भी ये concept of वुलिन वर्सिस पुलीस और सीक्रेट एजिन लोग सुनते हैं तो पहला नाम उनके निमाग में रृतिक रोशन का ही स्ट्राइक करता है रृतिक ने आदे से ज्यादा जो रोल किये हैं वो या फिर तो किसी कॉप के हैं या एजिन्ट के जो क्यों को बॉलिवुद में एक सूटेबल आर्टिस बनाता है फूर एनी मुवी जिसमें कॉप और विलन की स्टोरी हो लोग ये बात बिना जुजग के कह सकते हैं कि ऐसा आके की जगह अगर कोई भी आक्टर मुवी पठान में ले सकता है तो वो है रितिक रोशन अब आज आते हैं जौन के कारेक्टर पर यह बात यहां नोट करने वाली है कि जौन पठान में एक नेगटिव रोल प्ले करें अगर हम जौन के वलन वाली इमिज को याद करें तो वो हमें मुवी रेस में अच्छे से देखने के लिए मिल गई थी इसलिए वैसा कोई वलन ढूंडे तो सिर्व एक इंसान का नाम दिमाग में आएगा और वो है सैफ अली खान आप लोगों में से जिसने भी तनहा देखी होगी उसमें सबने सैफ का नेगटिव रोल तो देखा ही होगा जो की काफी सिमलर था जौन की रेस के नेगटिव रोल से अब आईए दिपिका पर तो किसको आप से ऐसा फीमल कॉप देखना पसंद करेंगे फीमल कॉप का नाम सुनता ही सबको शायद से हमारी तरह एक ही नाम याद आएगा और वो है प्रियंका चोपर जौनस का प्रियंका ने जौन मुवी में जसा फीमल कॉप का रोल किया था उसका लेवल शायद सही कोई और मैच कर पाए इसलिए अगर इस मुवी में दिपिका को कोज़ रिप्लेस कर सकता है किस कंपनी ने तोले सारी रिष्टेश आरू खान से क्या एक बाप फिर शारू के करियर पर छाएगा काला बादल कौन से गलती कर बैठते हैं शारू अपनी हर फिल्म साइन करने से पहले नमश्कार दोस्तों बॉलिग्राड स्टूडियो में आप सभी का स्वेक से स्वागत है तो आज हम लाएं आपके लिए शारू खान की मच अवेटिड फिल्म पतान से जुड़े कुछ एक्स्क्लिजिव डिटेल्स और फिल्म में क्या कुछ खास देखने को मिलेगा इन सभी टॉपिक्स फोगी डिस्केशन आज करे इस वीडियो में तो आपका कीमती समय बरबादना करके वीडियो शुरू करते हैं अच्छी खासी पठान की शूटिंग चल रही थी कि बस एक कांड हुआ और सब तहस नहिस अब ये ख़वर तो आप भी जानते ही होगे कि शारुक खान के बेटे आरिन खान के ज्रुग केस में फसने के बाद आरिन खान के साथ साथ उनकी पूरी फैमिली पर ठपा लग चुका है वही शारुक खान की पठान के साथ साथ उनकी कई अपकमिन फिल्म में से भी शारुक का पत्ता कट चुका है अब डारेक्टर तो चाहेंगे नहीं कि हमारी फिल्म फ्लॉप जाए या फिल्म को बॉयकॉट किया जाए वही ड्रग केस के बाद से ही आरेंट खान से ज्यादा मीडिया शारुख खान के पीछे पड़ी है अब हाली में एक बहुत बड़ी न्यूस सामने आई कि ऑनलाइन ट्यूटरिंग कमपनी बाइजूस जिसका एडवर्टाइस्मेंट शारुख खान करते थे अब बाइजूस ने भी सारे रिस्ट लेनाते तोड लिये हैं शारुख से अब कमपनी ने तो ब्रैंड अमबेस्डर की जगा से निकाल फेका है शारुख को तो ऐसे में सवाल आता है कि कौन हो सकता है बाइजूस का अगला ब्रैंड अमबेस्डर बाइजूस जिसके 65 मिलियन से ज्यादा सब्सक्राइबर और पिछले इस कुछ सालों से सबसे तेजी से आगे बढ़ रही थी ये कमपनी और कम से कम 25 मिलियन नियू यूजर्स ने साइन किया था कोविट महामारी के दौरान वहीं आपको एक और दिल्चस्प खबर बता दें कि शारुख खान की लास्ट फिल्म अपनी फिल्म पठान को साइन किया था जिसके शूटिंग अब रद हो चुकी है और आगे ना जाने फ्यूचर में शारुख के करियर पर कौन सा काला बादल चाएगा शारुख और दिपिका पादुकोन की जोड़ी बॉलिवूट के फिल्मी जोड़ियों में से एक है जिस अब उसको भी दाल दिया गया है फिल्म में म्यूजिक विशाल एंड शेकर ने दिया है शारुख और दिपिका की अब तक जितनी भी फिल्म साथ में आई है उसमें विशाल एंड शेकर का म्युजिक ज़रूर एड रहता है इसे एक को इंसिदेन्स भी कह सकते हैं गुज्रात की हवा में वेपा है साहिब तेरी सास को रूख लो लेकिन अस हावा को कैसे दो दो क्यू फिर्म पठान की कहानी में वताजगी और ग्यू लोग पठान को मान रही है आवास्तवित नमस्कार दोस्तों स्वागत हाप सभी का बॉलिग्राद सूडियोज में और मैं हूँ आपके साथ हमिश्कत्यागी दोस्तों एसी काई सारी फिल्में होती हैं जो फिल्मों के मार्केट में तो चलने की कापेबल होती हैं लेकिन उनकी स्टोरी का कहीं ना कहीं कोई सेंस नहीं होता है इस स्टोरी इस ओडियन्स को एक एक एंटेइन्मेंट की परपस से देखने तो अच्छी लगती है और अगर आप दोस्तों इसे नौलेज़ यह फर किसी इंफॉमेशन के लिए देखना चाहते हैं, तो दोस्तों यह फिम शायद से आपके लिए नहीं है, तो जिस मुवी के हम बात कर रही है, तो मुवी को यह और ही बल्कि अफकमिंग बॉल्गड मुवी पथान है, अगर मुवी के स्टोरी पर तो पिठान के स्टोरी लाइन होने वाली है, कुछ ऐसी जिसमें एक बिलन होगा, जो कि मिडल इस्ट में रहता है, बिलन का वी अमीर होगा, इस मुवी के बिलन बने है, जौन जू के एक माफिय ड्रॉग लॉड है, अब जौन इसमें बहुत ही सादा क्रुल इंसान की तरह दिखाए गए हैं, जो अपने पिता का मुडर खुद ही कर देता है, और दोस्तों तभी एंट्री होगी स्पर में एसार के आंधरपकी, जो दोनों ही दोस्तों मुवी में कॉप्स हैं, जौन को पकड़ने जाते हैं, आप जब दोस्तों अमने ये स्ट में कुछ भी नयान नहीं है, बॉलिवड में ऐसी दरजनों मुवी हैं, जिसमें सेम कॉप और विलन वाली स्टोरी हैं, ये स्टोरी शायद से ही कोई सेंस बनाती होंगी, मुवी में कहीं भी कोई पुलिस पोर्स, लीगल पेपर वर्क और पलिस कॉर्परेशन नहीं दिखा और कौन सी नौलिस पॉपस से, तो दोस्तों आप हमें बताएगे कि आप पठान को कौन से पॉपस वाली क्या शारुक के बेटे की बज़े से पठान की शूटिंग में बड़ा खलल, बेकर से अठाया कौन सा बड़ा कदम, हेलो फ्रेंट्स आप देखरें बॉलिग्राफ स्ट्यूडियोज महवजो निकजार, दोस्तों शारुक खान का बेटा आरियन खान फिलहाल ड्रग्ज केस में एंसी बी की कस्टिडी में हैं और इसी वज़े से शारुक की भी मुश्किले बढ़ चुकी है, शारुक और उनक इसका असर ना पड़े, इसके लिए मेकर्स ने शारुखान के बॉड़ी डबर प्रशान वालदे को बुलाया है, वहीं पठान का शूट शारुखान कर रहे थे और उन्होंने काफी शूटिंग कर भी ली थी, लेकिन अचानक ये खबर आये, जिस वज़े से पठान का शू शूटिंग बाकी है, इतना ही नहीं खबरों की माने तो इस भी शारुखान को दिपिका पदकोन के साथ फिल्म पठान के एक गाने का भी शूट करना था, जो कि स्पेन में करना था, जिसे फिलहाल ताल दिया गया है, आर्यन की गिरवतारी के बाद सोशल मीडिया पर लोग शारु खान का समर्थन कर रहे हैं, मन्नत के भार पूरी राद फैंस जमा रह रह रहे हैं, लोगों ने वहां भी stand with शारु खान, लोगों ने वहां we stand with आर्यन खान लिखे हुए बैनर लगाए हुए हैं, मन्नत के बाहर लगी, एक होर्डिंग में लिखा हुआ है, इस दुन राट NCV ने हिरासत में लिया, आर्यन अपने दोस्तों के साथ क्रूज शेब के लिया में पकड़ा गया और मुंबई से गो आ जा रहा था ये शेब तो आर्यन की बज़े से शारुखान की कई मुश्किल क्या शारुख के बेटे की बज़े से पठान की शूटिंग में पड़ा खलाल मेकर्स अठाया कौन सा बड़ा कदम हेलो फ्रेंब्स आप देखरे बॉलिग्रास ट्यूडियो मैं वजो निकजार दोस्तों शारुखान का बेटा आर्यन खान फिलहाल ड्रग्स केस में एंसी बी की कस्टिडी में है और इसी वज़े से शारुख की भी मुश्किले बढ़ चुकी है शारुख और उनकी पतनी गौरे खान अपने सारे काम रोग कर बेटे को जल्दी से जल्द जमानत दिलवाने की कोशिश कर रहे है इस बीच खबर आई की तमिल डिरेक्टर एट इसका असर ना पड़े इसके लिए मेकर्स ने शारुखान के बॉडी डबर प्रशान वालदे को बुलाया है वहीं पठान का शूट शारुखान कर रहे थे और उन्होंने काफी शूटिंग कर भी ली थी लेकिन अचानक ये खबर आई जिस वज़े से पठान का शूट भी दिपिका पड़कोन के साथ फिल्म पठान के एक गाने का भी शूट करना था जो कि स्पेन में करना था जिसे फिलहाल ताल दिया गया है आर्यन की गिरवतारी के बाद सोशल मीडिया पर लोग शारुखान का समर्थन कर रहे हैं मनत के बाहर पूरी रात फैंस जमा रह रहे ह लोगों ने वहां भी स्टैंड विद शारुखान लोगों ने वहां भी स्टैंड विद आर्यन खान लिखे हुए बैनर लगाये हुए हैं मनत के बाहर लगी एक होर्डिंग में लिखा हुआ है दुनिया के हर कोने में बसे आपके फैंस आपको बिना किसी शर्त के प्यार कर आरेन अपने दोस्तों के साथ क्रूश शेब क्याडियलिया में पकड़ा गया और मुंबई से गो आ जा रहा था ये शेब तो आरेन की वज़े से शारुखान की कई मुश्किले बढ़ चुकी अब देखना होगा कि क्या क्या आगे होता है आपका इस पर में क्या कहना है और पठान का किता अंतजार है नीचे कॉमिन सेक्शन में जरूर बताईएगा सोशल मेडिया पर आए दिन स्टार्स चाय रहते हैं शारुखान के भाइसकार की मांग का कनेक्शन पाकिस्तान से जुड़ा है समर्थन में उनके चाने वाले भी आयो और शारुखान पर गर्व है ये हैस्टेग करवाया शारुखान ने इस पूरे मामले में चुपी साधना सही समझा इस सुरुख के बाद भारत विरोधी गती वीडियो को बढ़ावा मिल रहे है और भारत वासे इस वज़ज़ से खासा गुस्से में इस भी शारुखान की फोटो इमरान कादम के साथ ट्रोलर शारुखान को ट्रोल करने लगे शारुखान के फैंस भी इस बहस में कुदे उन्होंने किंग खान का साथ दिया उन्होंने का कि वो सभी शारुखान से प्यार करते हैं और ये तस्वीर काफी पुरानी है जिसे बेवज़द गलत समय पर निकाल कर भडास निकाली जा रही है वेल देखे जाए तो बात तो सही है फोटो काफी पुरानी है और इस जमें उसको लेकर आना बीच में ये गलत बात है जो हो रहा है तालिबान में या पाकिस्तान जो कह रहे है वो सब गलत है और हमें अपनी तरफ से इंडिया को सपोर्ट करना चाहिए वेल आप क्या कहते हैं इस बारे में नीचे कमेंट बॉक्स में अपनी अपनी राइश शेयर करें क्या वाज़ है डॉक्टर साहब तब ये तो ठीचे न है इस आपके पंपे में हो सूल वाला रूच चलता है पंपे में ये समान करें चाहिए पठान की शूटिंग लोकेशन्स क्या होने वाली है एसार्गे की अब कमिंग फिल्म की शूटिंग कब शुरू होगी क्यों चुना गया पठान की शूटिंग के लिए इतने अलग तरह की लोकेशन्स बॉलिवुड के फैंस तो अभी से ही दिल थामे हुए बैठे हैं क्योंकि किंग खान की फिल्म पूरे तीन साल बाद आने वाली है जीरो के बाद शारुक खान ने बड़ा लंबा इंतजार कराया पर आखिरकार फैंस उन्हें देखने के लिए इतना तरस गए कि एसर के ने पठान के साथ तीन साल बाद अपनी ओडियन्स और फैंस को खुश करने का फैसला लिया शारुक खान की एक्शन थ्रिलर फिल्म आने वाली है जो की काफी जादा हटके होगी वैसे तो ऐसार की बॉलविट के रोमांस किंग के नाम से जाने जाते हैं पर इस बार उन्होंने एक एक्शन थ्रिलर करने का फैसला लिया है और इस फिल्म की शूटिंग के लिए जोरो शुरो से तयारिया शुरू हो चुकी है कहा जा रहा है कि शारुक खान और जौन अब्रेयाहम ने एप्रिल 2021 में अपने कुछ एक्शन सीक्वल्स के शूटिंग शूरू कर दी थी इन एक्शन सीक्वल्स को मुंबई की फिल्म सिटी में ही शूट किया गया था फेमस साउथ आफ्रिकन स्टन डिरेक्टर क्रेग मैकरे के साथ जौन और शारुक खान ने अपनी स्टन सीक्वल्स मुंबई में ही पूरी कर ली है इन दोनों एक्टर्स के स्टन्स के कुछ समय बाद ही फिल्म की एक्टरस डिपिका पदुकोर ने भी अपनी शूटिंग शूरू कर दी है और मुंबई की शूट लगभग खत्म हो चुकी है पर कहा जा रहा है कि पूरी फिल्म की शूटिंग अभी बाकी है क्योंकि इस फिल्म की शूटिंग इंडिया तक ही सीमित नहीं है बल्कि विदेश में भी पठान की शूटिंग की जाएगी जी हाँ दोस्तो मुंबई में अपनी फिल्म पठान की शूट हो जाने के बाद फिल्म के मेकर्स, आक्टर्स और क्र्यू को लेकर यूरोप जाएंगे जहां फिल्म की बाकी की शूटिंग पूरी की जाएगी, वैसे तो फिल्म की मेकर्स का कहना है कि जुलाई या अगस्ट 2021 में यूरोप की शूटिंग करना चाहते हैं पर कोविद 19 के लिए अभी ट्रेव जब से उनसे पूछा गया कि फिल्म की शूटिंग के लिए यूरोप जाने का फैस्ट लग क्यों लिया तो उन्होंने कहा कि इस फिल्म को बहुत ही अनुखा बनाना चाहते हैं इसलिए कुछ ऐसे स्पेसिफिक सीन्स के लिए स्पेसिफिक लोकेशन को चुछ पूछ पूछ कास्टर के मुख्य मंत्रे उधो ठाकरे ने बीतेश निवार को राजी में सिनेमागर को फिर से खोलने की एनॉंसमेंट की इसके बाद से दो दिनों में लगबग लगबग 20 फिल्म की रिलीस देट सामने आ गई दिवाली के मौके पर रिलीज हो सकती है सलमान खान और केटरना कैफ टाइगर और जोया के किरदार में पठान में कैमियो करने वाले हैं जबकि रिपोर्ट्स यहां तक बताते हैं कि फिल्म पठान की कहान की जहां खत्म होगी फिल्म टाइगर 3 की वही से श्रूर होगी समझा जारे कि इसी कारण यश्राज फिल्म्स पहले पठान और उसके कुछ हफ्तो बाद टाइगर 3 को रिलीज करनी की तैयारी में यदि इन सारी जोड घटाओं का हिसाब रखा जाए तब भी अगली साल 2 अक्टूबर को गांधी जैनती के बाद 24 अक्टूबर दिवाली है यानि दोनों फिल्में फेस्टिवल सीजन में ही रिलीज हो जाएंगी सिदार तनन के डाइरेक्शन में बनने वाली फिल्म पठान में शारु खान के अलावा आलती पीका पादुकूर जौन अब्राहम और डिम्पल का बाडिया है वही मनिश रर्मा के डाइरेक्शन में बनने वाली टाइगर 3 में सल्मान खान के अलावा केट्वना कैफ और हिम्रान हाश्मी है ये दोनों फिल्म में यश्राज बैनर तले बन रही है वहल दोस्तों देखा जाए तो आने वाले समय में यश्राज बैनर के अंडर और बहुत सी फिल्म में आने वाली हैं जिसके लिए सभी काफी एकसाइटीड है लेकिन शारू खान की पठान और सल्मान खान की टाइगर 3 की तो बात ही अलग है लंबे वक्त से इन दोनों फिल्मों का इंतजार हो रहा है देखना हुआ कि मेकस कब इस फिल्म की रिलीज डेट की एनाउस्मेंट करती है वहल आपको इस बार में क्या कहना है नीचे कमेंट फिल्म इंडेस्री के दो बड़े खान सल्मान खान और शारू खान अपनी अपकमिंग फिल्मों को लेकर खास चर्चा में है जहां शारू खान फिल्म पठान के सरीय कमबैक करने जा रहे तो वहीं सल्मान खान अब ख़बरे फिल्म की रिलीज से जूड़ी स सामने आघे हाली में ख़बर आई कि सल्मान खान और केटरिना कैप की फिल्म ताइगर 3 शारू खान, जोन अब्राम और दीपिका पादुकोंट की फिल्म पठान से पहले सिनेमा घर हिला सकती है रिपोर्स में दावा किया गया कि ऐसा इसलिए होगा ताकि टाइगर 3 में शारू खान का फर्स्ट लुक दिखाया जा सके और पठान फिल्म की कहानी को बढ़ाया जा सके टाइगर 3 में शारू खान के कैमियो रोल की खबर ने SRK के फैंस को खास एकसा एक्साइटीट कर दिया था हाला कि मामला इससे एकदम उलट है खबरों की माने तो सिनेमा गौरों में टाइगर 3 नहीं बलकि पठान पहले रिलीज होगी और शारू खान के इस फिल्म में सल्मान कैमियो रोल में नजर आएंगे फिल्म के आखरी में सल्मान अपना टाइगर 3 लुक दिखाएंगे और फिर टाइगर 3 की भूमिका बांदेंगे अब यह तो वक्ती बताएगे कि पहले फिल्म कौन सी रिलीज होगी टाइगर 3 या फिर शारू खान की कमबेक फिल्म पठान बात करें दोनों फिल्मों की तो दोनों ही फिल्म में यह अश्राइज बैनर तले बनाई जा रहे है जहां शारू कान की फिल्म पठान में दीपी का और जौन अपराम नजर आएंगे तो वहीं सल्मान की फिल्म टाइगर 3 में कैट्रिना कैफ और इम्रान हाश्मी नजर आएंगे वैसे आपके इस फिल्म के लिए ज्यादा एक्साइटीड है नीचे कमेंड बॉक्स में अपनी अपनी राइश शेयर करें तैंक यू सो मच देखते रहें बॉलिग्राट स्टूडियोज क्या रहा जान अबराहम का रियाक्शन SRK के शाउट आउट पर क्या बोला SRK ने जान के बारे में दोस्तों नमस्तार सुआगे थे आप सभी का बॉलिग्राट स्टूडियोज में और मैं हूँ आपके साथ अनुश्का दियागी आज हम बात करने है ऐसे में ओडियन्स के साथ साथ इस मूवी पर सितारों के रियाक्शन सामने आने लगते हैं और बो भी इस मूवी के लिए फ्रीली अपने ओवीरियन्स शेयर करने लगते हैं आज आज आपको एक ऐसी ही अपकमिंग मूवी को लेकर डिफरेंट स्टार्स को जो एसारके की अपकमिं मूवी पठान, पठान के बारे में अगर कुछ बेसिक बाते बताई जाएं तो इस मूवी को डिटेक करेंगे सितात आनल, आनि यह मूवी यह श्रास को बानर के अंडर बिना जा रही है, दिसमें बतातों कि इस मूवी में स्टार कर रहे हैं, एसार के जॉन अब्राहम और दिपिका बदुकॉन ये एक बुलन वर्सस पुलिस मूवी होने वाली है और पठान मूवी को लेकर कई सितारों के रियाक्शन्स आ रहे हैं जिसमें दोस्तों सबसे पहले रियाक्शन की बात करें तो रियाक्शन्स थोड़ी फिर्म की में फीमेल लीड दिपिका का है जब पठान में एसार के का फिर्स लोकाउट हुआ तो दिपिका ने उसे सोचल मीडिया पर काफी प्रेस कर था इसमेजी की बात को लेकर एसार के भी एक अरलाइंग सेशन्स कर रहे थे जहां पर एक पान में एसार के पर ऐसे एक रांडम क्वेशन्स पूछ प्रेठी जिस पर दोस्तों वोगात पर हर से लिखे फांस के सामने पठान मूवी को लेकर सल्मान खान काँ परी आक्शन परका उन्हां पर एक चोटा सा झोल है पैकाहला करें बारे में उसके बारे human क로रेकिया था सक्सेस्फुल आक्डरस मैं तारा जो कि S.R.P के साथ उनकी अजार प्रजेक्ट में वोग करने जा रही है उन्होंने इस मुवी को लेकर तरी चरचाई करियां साथ ही साथ दोस्तों ये भी पताय कि ये भी कैसे S.R.P के साथ काम करड़िका प्लान कर रही है तो फिलाल पठान मूवी मेकिंग में है जोरो शोरो पर है और दोस्ते इस मूवी की मेकिंग की जा रही है और इसके रिलीस देट भी बहुत ही जल आउट होने वाली है अब आपको कैसे रहा है जोरो शारुख खान के आने वाली फिल्म पठान के लिए उन्होंने कितनी फीस चार्ज की फिल्म के प्रोड्यूसर आदियत्य चोपड़ और शारुख खान का आपसी रिष्टा कैसा है पठान से कमाई गई प्रोफिट के कितने परसन शेयर का हिस्सा होगा शारुख खान का जानने हैं ऐसी मज़िदार सवालों के जवाब तो वीडियो के अंतक बने रहे हमारे साथ मैं हूँ आपकी होस कमदोस अन्विता पाचक और बॉलिवुड स्टूडियो की फिल्मी दिन्या में करती हूँ आपका स्वागर दोस्तो बॉलिवुड फिल्म इंडस्ट्री में हाईएस्ट पेड अक्टर की बात की जाए तो सबसे पहला नाम अक्षे कुमार का आता है अक्षे कुमार की पीस 130 करोड तक है और वो ही एक मात्र ऐसे बॉलिवुड अक्टर है जो 100 करोड से ज्यादा पीस चार्ज करते हैं अपनी फिल्मों के लिए लेकिन पठान ने इस बात को गलत सावित कर दिया है शारु खान की आने वाले फिल्म पठान के लिए वो चार्ज कर रहे हैं पूरे 100 करोड ये शारु खान की पहली फिल्म होगी जिसमें वो 100 करोड तक की फीस चार्ज कर रहे हैं वैसे तो शारु खान 55 से 60 करोड तक चार् रखा गया है ये फिल्म ये श्राज प्रोडक्शन दौरा प्रड्यूस की जाएगी और इस फिल्म के प्रड्यूसर आदित्य चोप्रा शारुख खान को देंगे पूरे सौ करोड फीस अक्षे कुमार के बार शारुख खान पहले बॉलिवुर येक्टिर होंगे जो सौ करोड शार्ज करेंगे दोस्तों वैसे तो शारुख खान और अदित्य चोप्रा का रिष्टा काफी गहरा है दोनों एक दूसरे के बहुत अच्छे दोस्त हैं और एक दूसरे को काफी समय से जानते हैं शारुखान ने यश्राज फिल्म के साथ काफी दफ़ा काम किया है और यही बज़े है कि इनकी बॉंडिंग इतनी गहरी हो गई है शारुक खान ने अब तक ये अश्राज फिल्म के साथ 49 फिल्मों में कांग किया है जी हाँ सही सुना आपने 49 फिल्मों में जिन में से दिलवाले दुलनिया ले जाएंगे चक दे इंडिया, बाजिगर, कुछ-कुछ होता है, बादशा, दिल तो बागल है, महबबतें, कभी खुशी कभी गम, कल हो नहो वीर जारा, मैं हूना, रब ने बना दी जोड़ी और ऐसी कई अंगेनत सुपहिर फिल्में की है ये लिस्ट इतनी लंबी है, कि बोलते बोलते खतम ही ना हो, ये ही वज़ए है कि आदित्य चोपरा शारुखान में इतना भाईचारा है शारुखान की लास्ट फिल्म जीरो ये श्राज फिल्म दोरा ही प्रड्यूस की गई थी और इसके प्रड्यूसर भी आदित्य चोपरा ही थे, हाला कि वो फिल्म फ्लॉप हो गई लेकिन पठान के साथ आदित्य चोपरा और शारुखान दोनों ही करने वाले हैं जबरतस कमबैक शारुखान और अदित्य चोपरा की दोस्ती इतनी गहरी है कि ये श्राज प्रोडक्शन के साथ कोई फिल्म करने से पहले शारुखान पैसो की बात ही नहीं करते जिब शारुख खान ये श्राज प्रोडक्शन की फिल्म में काम करते हैं तो उसमें फीस के साथ साथ उनका एक प्रॉफिट शेर भी रहता है और फिल्म पठान में भी उनका 45% का प्रॉफिट शेर होने वाला है यानि के फिल्म जितनी चलेगी शारुख खान की फीस इस प्रॉफिट शेर की वज़े से उतनी ही बढ़ती चाहेगी पठान के इंतजार में औरियंस बेकरार है और ये देखना काफी इंट्रिंस्टिंग होने वाला है कि किंग खान ये श्राज प्रॉडक्शन के साथ कितना धमार्किदार कमबैक करने वाले है तो दोस्तों आज की वीडियो में इतने ही मुलाकात होगी आप से हमारे अगले वीडियो में तब तक अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है क्या क्या है शारोकान ने मुवी पठान के लिए नया क्या नया सीख रहे हैं जौन मुवी पठान के लिए दोस्तों किसी मुवी को स्टार्ट करने से पहले उस मुवी के स्टास व उस मूवी के के लिए बहुत ही सारी महनत और तैयारी करनी पर्ती है किसी भी कारेक्टर में फिट बैक ना इतना असान नहीं होता है इसमें काफी एफर्ट और टाइम लगता है और हमें as a audience उस आक्टर के एफर्ट और महनत को प्रेज करना चाहिए तो जब आज हम आपको आक्टर्स की महनत की बाद बता ही रहे हैं सिधारता नंदोर ये मूवी ये श्राज फिल्स के बैनर के अंदर बनाए जारी है इस मूवी में स्टार कर रहे है असार के जौन इब्राहम दिपिका पाड़ को ये एक बुलन वर्स पुलीस मूवी होने वाली है पठान की अभी से ही काफी फान फॉलोइंग बन गई है और इसे काफी अच्छा सोशल बल्स भी मिल रहा है शारुख खान पठान की सबसे हाईस पेड आक्टर है बैसे तो शारुख रोज जिमिंग करते हैं और काफी स्थूच अक्टिविटीज भी क्यारी करते हैं लेकिन हर कमबैक से पहले वे कोई ना कोई वोक आउट ये एक स्क्रीम डायेट पे जरूर जाते हैं शारुख अपनी डेली लाइफ में 4-5 आज जिम और वोक आउट को जरूर डेकेट करते हैं लेकिन हर मूवी आने से पहरे जिम टाइम थोड़ा इंक्रीज कर लेते हैं जो लगभग 5 आज का हो जाता है शारुख ने पठान मूवी के लिए अपने लुक को भी चेंज कर लिया है जो क्यों उन्हें सोचल मीडिया पर पोस्ट करा थोड़ लिखा था कि अब टाइम आ गया है अपनी बियर्ट को बाई बाई कहने का शारुख वैसे तो काफी सिंपल दे स्पेंट करते हैं पर अपनी फैमिली को टाइम देना उनकी प्रायारिटी लिस्ट में सबसे पहले आता है अकर जो ने प्रहम की बात की जाए तो वो पहले सही जिमिंग के दीवाने रहे हैं ज्रॉइन वोकाउट करना काफी प्रिफर करते हैं रोज वोकाउट को अपना एक वैलीबल टाइम देते हैं हो भी पतान की अगर बात करें तो ज्रॉइन इस मूवी में उनका विलिन का गार्क्टर है इसकी आरते सीखने में काफी धान दाला है कैसे विरिंग का करेक्टर हसेगा उसके गुस्से वाला लोग कैसा होगा ये सब चीज़ों उन्होंने अपने अंदर अडॉप्ट करने के लिए काफी तरीके से शूट करते वे टाइम को काफी नाच्रल लगने का कोशिश किया है दिपका ने अपने एक वरक आउट रूटीन ओपिन किया है दिपका ने ये बताया है कि वो पठान मुवी में कॉप का रोल पेकर रही और इसलिए वो खुद को फॉफिक लूइस करेक्टर में मोल्ट करना चाहती है दिपका अपने डेली शेडियूल में से कुछ टाइम जिम को जरूर देती है और वो कभी भी कुछ हेवी या एक्स्टर कंज्यूम करना प्रिफर्ण नहीं करती है वे हमेशा बैलेंस डाइट लेती है जो कि उन्हें हेल्डी रखे पठान मूवी के लिए दिपका ने भी काफी स्टन सीखने की कोशिश करी है और वे अभी इस मूवी के लिए खुद की आक्टिंग में काफी एफ़र्ट डाल रही है पठान मूवी का कास्ट अक्यू सुभर जवर्ड यूट कर शूट में लग जाता है क्योंकि ये मूवी फॉरें में शूट हो रही है और इस वज़े से मूवी को सही टाइम पर शूट करना ज्यादा इंपोर्टन हो जाता है तो फिलाल हम करते हैं इस एपिक मूवी का सिनेमा घरों में हिट करने का इंदजार और इस फंक की रूली इस पोस्ट में आगे क्या होता है और फंक जुड़ी कई और अपडेट के लिए जुड़े रही है हमारे साथ फिलाल आपको आज की विडियो कैसी लगी हमें कॉमेंस में बताएगा जरूर क्योंकि हमें आपकी कॉमेंस के दिजार रहेगा कैसी है सल्मान और शारू की जोड़ी ओन स्क्रीन और औजस्क्रीन और और ऑफ रहेज्डि क्या शारुक और शानती ओंचन्टी एकस्प्रेस और Happy New Year जैसी ही फिल्म पठान भी होगी ब्लॉग बस्टर क्या इस साल होगी शाहित शारू की फिल्म प्लैश बॉलिग्राथ स्टूडियोस में आपका स्वागत है जहां आपको मिलेंगे सभी अंकही और अंसुनी बाते सबसे पहले तो चलते हैं फिल्म पठान की ओर पठान फिल्म को डारेक करने जा रहे हैं सिधार्ट आनंद और इस फिल्म का बजट होगा 250 से 280 करोर का और साथ ही इस फिल्म को आदेती चूपरा करेंगे फ्रिडियोस शारू खान का फिल्म में में किरदार होगा और उनके साथ दिपिका प बॉलिवुद जोन अब्राहम भी होंगे जो एक विलन के रोल में होंगे आपको बता दे एसार के फिल्म में लंबे बालों में आक्शन करते हुए नजर आएंगे फिल्म में शारू के पिता की मौन जोन अब्राहम की वज़ा से होगी जिस कारण उनमें दुश्मनी हो है क्योंकि एक लंबे अर्स्ते के बाद उनका ये चांस्वामेशन दर्शकों को देखने के लिए मिला है महीं इस फिल्म को लेकर बहुत एक्साइटेड है क्योंकि उनकी लास्ट फिल्म जीरो से वह अपने फैंस को खुश नहीं कर पाए थे सोर्स के हिसाब से पठान की 60 शूट पूरी हो चुकी है और 40 प्रतीशत बाकी है जो कोरोना की सेकंड वेव के कारण बंद है सभी को पता है हर साल दिवाली की रिलीज एसार के की होती है बद्दिस टाइम दिवाली में रिलीज होगी शाहित की फिल्म जर्सी यह होगी वायर अरफ की 58 आनिवर्सरी के से भी तयार नहीं है उन्होंने अनाउंस की कि दिपको जोहन की अपकमिंग फिल्म फाइटर बात करें पठान की तो फिल्म में शारुक एक सीक्रिट एजन्ट के रोल निभातें नजर आएंगे फैंस के लिए खास कबर ये भी है कि फिल्म शारुक खान के साथ सल्मान खान भी दिखाई रहेंगे और आपको बता दे शारुक खान इस खास फिल्म के लिए सौ करोड चार्ज कर रहे हैं और यह होगी फैंस के लिए उनकी तरफ से दिवा लिए एसार के की बाक टुबाक फिल्म के साथ बात करें पठान की तो फिल्म की बची हुई 40 प्रतिशिट आने आये थे मुंबई चैन्नाई से पठान फिल्म में सल्मान की स्पेशल एंट्री होगी और क्या बता सकते हैं कि वो किस तरह से होगी तो आपको बता दें कि भायजान पहली बार हेलिकॉप्टर से एंट्री लेने वाले हैं कोरोना से सुरक्षा के लिए फिल्म के सेट के सभी कामगरों को वैक्सीन और रहने की जगा प्रोडक्शन टीन की तरफ से होगी दूसरी और फिल्म इंडास्ट्री में मांगी सीम उद्धव टाकरे से लॉकडाउन से छूड आपको जानकर शायद हैरानी हो कि सल्मान खान की फिल्म पठान में स्पेशल एपियरंस उनकी लेने से इंकार कर दिया और कहा शारुक मेरे भाई जैसा है उनके लिए कुछ भी कर सकता हूं जब सल्मान ने फीस लेने से मना कर दिया तो आदेते चोपरा ने कोई को स्ली गिफ्ट देने का तैय किया और जब ये बात शारुख खान को पता चली तो उन्होंने मुस्कुर से फिर शुरू हो सकती है और टीम के आधे मेंबर्स की वाक्सिनेशन हो चुकी है और अब कुछ ही जन जिनकी भी जल्द हो जाएगी और महरास्र गवर्मेंट 15 जुन के बाद लॉक्टाउन खत्म करेगी इस उमीद में सारे हैं जाते जाते आपको बता दे कि प्रभास की फि के düşाए श्यूशन है a को भी ज क्रेश वाते भी जाते जैएड़ियों कौन आया है फिल्म पठान में न्यू रोल करने क्यों सरके ने बोला एक सेलिब्रिटी को ठांक्यू कहां पर हो रही है फिल्म पठान की शूटिंग इन तमाम सवालों का जवाब मैं आपको दूंगी हमारे इस वीडियो में तो लास्त तक बने रहे हमारे साथ हेलो एव्यवीवन स्वागत है आपका वॉल ग्राथ स्टूरियोस में दोस्तों फिल्मों की दुन्या में कभी को है एसार के की अपकमिंग फिल्म पठान पठान जल्द ही सिनेमा घरों को हिट करने वाली है पठान मूवी में शारुख खान के साथ लीड रोल में नज़राएंगी दिपिका पाड़कोन साथी साथ इस मूवी में देखे पठान मूवी को टारिक्ट करेंगे सिधार दानन और ये मूवी अश्राज फिल्म के बानर के अंदर बनाई जा रही है तो मूवी की स्टार कास्ट इतनी अच्छी है तो सोचिए ओवरॉल फिल्म का प्लॉट कितना गजब होने वाला है मूवी पठान के शूटिंग अभी स्मूथली जल रही है अभी स्टार्ट में सारे स्रक के फाइटिंग अन इंडिविज्वल सीन्स ही शूट कर रहे हैं स्रक ने अपने लुक का भी एक ग्लिम्स अपने फैंस को सोचल मेडिया पर दिया था जिसको देखकर फैंस काफी जादा खुश होए हैं लेकिन हाली में पठान के सेट से दिल चस्क ख़बर सामने आई है पठान के सेट पर दस्तक दी है सल्मान खान ने ये जा रहा है कि पठान मूवी में सल्मान खान का एक छोटा सा ग्याम कहां सलमान असारके के कोई पार्टनर या सपोर्टर की तरह मूवी में नजराने वाले हैं दोस्तों इसी के साथ मैं आपको ये भी बता दू कि सलमान खान पठान के सेट पर पहुँचे थे इस बाग को खुद असारके ने रिपील किया है उन्होंने सलमान को थांक्यू बोलते हुए एक मेसेज भी शेयर किया था ये बात सुनके लोगों को काफी जादा खुशी हुई कि फाइनली हमी सलमान खान और शारुक खान एक फिल्म में एक साथ दिखने वाले हैं आपको बता दू पठान मुवी की जादतर शूटेक्श शारुक खान की पठान को क्यों विशाल ददलानी ने बताया सूपर डूपर हेट क्या यही वो फिल्म है जो धमाकिदार कमबैक करेगी शारुक का क्या होने वाली है फिल्म की खास बाते हेलो फ्रेंड्स आप देख रहे हैं बॉली ग्रास वीडियोज मैं सोनी कज्यार शारुक की पठान का जब से अलान हुआ है तब ही से फिल्म लगातार चर्चाओ में है फिल्म का बजट, फिल्म की कास्टिंग, फिल्म की शूटिंग से लेकर हर छोटी भड़ी खबर सामने हाती ही रहती है और सुर्कियों मिछा जाती है दिपिका पदगोन और शारुक की पठान से एक बार फिर से ऐसी ही खबर आ रही है जिससे फैंस खुशी की मारे उच्छल पड़ेंगे दरसल बुद्वार को म्यूजिक डिरेक्टर विशाल दरलानी ने पठान को लेकर ट्वीट किया जिसके बास सोचल मीडिया पर फैंस के पोस्ट की बार उमर पड़ी आपको बता दे विशाल शेखर ने एक खबर को शेयर किया है जिसमें शारु की पठान को लेकर जानकारी दी गई है पठान में म्यूजिक डिरेक्टर की जोड़ी विशाल शेखर का नाम जुड़ चुका है इस खबर में ये भी कहा गया है कि कैसे शारोखान के लिए ये जोड़ी लखी है और फिल्म पठान के लिए सूपर हिट होने के चांस को बढ़ा रही है इसी खबर को लेकर विशाद दल्लानी ने रियाक्शन दिया और उने कहा पिछले कोई आंक्डे महत्व नहीं रखते नहीं आने वाले आंक्डे महत्व रखते हैं रास बात यह है कि पूरी दुनिया शारुक खान को दोबारा देखने के लिए बेसबरी से इंतसार कर रही है ऐसे में हम इस शादार फिल्म में भitates इंतसार कर हैं इससे पहले भी विशाल और शेखर की जोड़ी शारु खान के लिए लखी चाम साबित हुई है जैसे कि चैन्नाई एक्सप्रेस में 1,2,3,4, Get on the Dance Floor वाला म्यूजिक हो गया फिर Ready Study और Happy New Year में भी उन्होंने ही म्यूजिक दिया था तो बहुत लखी चाम माना जाता है शारु खान के लिए और Happy New Year की बात करें या चैन्नाई एक्सप्रेस की दोनों ही 200 फिल्म निगरी थी शारु खान की वैसे सिर्फ विशाल शेकर ही नहीं बलकि पूरी जो भी मेकर से वो भी करियर बेस्ट फिल्म बनाने में जुटे हुएं शारु खान की से क्योंकि ये श्राज बैलनस ने भी कहा है कि हम इस फिल्म को ऐसे बनाएंगे कि शारु खान की से कलोुआ कहा है शारु खान ने मूवी पठान के लिए द्पाहाइबानां के लिए नमस्कार दोस्तों स्वागतिा आप काम वालग्राज स्ट्योज में मैं हूं आपकी होस्ट और दोस्ट शोती तोंस किसी मूवी को स्टार्ट करने दे पहले उस मूवी के स्टार्स को उस मूवी के करेक्टर में फिट भैटेंग के लिए बहुत ही सारी महनत और तैयारी करनी परती है। किसी भी करेक्टर में फिट भैटना इतना असान नहीं होता है। इसमें काफी effort सो time लगता है। और हमें as a audience उस actor के effort और महनत को प्रेज करना चाहिए। तो जब आज हम आपको actors की महनत की बाद बता ही रहे हैं तो आई आपको upcoming film पठान के actors कैसे इस movie को पूरी तरीके से successful बनाने के लिए खुद की side से क्या के efforts डाल रहे हैं वो आपको ही तो हाथ बता देते हैं। तो मुवी पठान के बारे में अगर एक आईडिया दिया जाए तो इस movie डारेक्ट कर रहे हैं सिधार तान अंदोर ये movie या श्राच फिल्म के बैनर के अंदर बनाए जारी है। इस movie में स्टार कर रहे है असार के जौन इब्राहम दिपका पादु को ये एक बुलन वर्सस पुलीस movie होने वाली है। पठान के अभी से ही काफी fan following बन गई है। और इसे काफी अच्छा social buzz भी मिल रहा है। शारुख खान पठान के सबसे हाइस पेड़ आक्टर है। वैसे तो शारुख रोज जिमिंग करते हैं और काफी स्टूच अक्तिविटीज भी करते हैं। लेकिन हर कमबाक से पहले वे कोई ना कोई वोक आउड ये एक स्क्रीम डायट के जरूर जाते है। शारुख अपनी डेली लाइफ में 4-5 आज जिम और वोक आउट को जरूर डेकेट करते हैं लेकिन हर मूवी आने से पहरे जिम टाइम थोड़ा इंक्रीज कर लेते हैं जो लगभग 5 आज का हो जाता है। शारुख ने पठान मूवी के लिए अपने लोग को भी चेंज कर लिया है जो कि उन्होंने सोचल मीडिया पर पोस्ट करा थोड़ लिखा था कि अब टाइम आ गया है अपनी बियर्ट को बाई बाई कहने का। शारुख वैसे तो काफी simple days spent करते हैं पर अपनी फैमिली को टाइम देना उनकी priority list में सबसे पहले आता है। इसे शूट करते हुए टाइम को काफी natural लगने का कोशिश किया है। दिपका ने अपने एक workout routine open किया है। दिपका ने ये बताया है कि वो पठान मुवी में कॉप का रोल पेकर रही। और इसलिए वो खुद को perfect list character में mode करना चाहती है। दिपका अपने daily schedule में से कुछ time gym को जरूर देती हैं और वो कभी भी कुछ heavy या extra consume करना प्रिफर नहीं करती है। वे हमेशा balance diet लेती हैं जो कि उन्हें healthy रखे। पठान मुवी के लिए दिपका ने थी काफी stunts सीखने की कोशिश करी है। और वे अभी इस मुवी के लिए खुद की acting में काफी efforts डाल रही है। प्रोसेस में आगे क्या होता है और फंत जोड़ी कई और अपडेट्स के लिए जुड़े रही है हमारे साथ। फिलाल आपको आज के वीडियो कैसी लगी हमें कॉमेंट्स में बताएगा जरूर क्यूंकि सालमान चारुक की जोड़ी और आपक्स्क्रीन क्या शारुक मैन अंशान्ति यह ज़ां इस विल्म पठान वी होगी ब्लॉग बस्ट क्या है विंफ शाहित शारुक की फिल्म क्लाश जहां आपका स्वागत है जहां आपको मिलेंगे सभी अनकही और अंसुनी बाते सब से पहले तो चल ये चलते हैं फिल्म पठान की और फिल्म को डारेक करने जा रहे हैं सिधार्ट आनंद और इस फिल्म का बजट होगा 250 से 280 कड़ोर का और साथ ही इस फिल्म को आदेती चूपरा करेंगे फ्रिडियूस शारुक खान का फिल्म में में किरदार होगा और उनके साथ दिपिका पाड़कोन उनकी लीड अक्ट्रस भी होगी फिल्म में फिल्म एफिटिस्ट आक्टिर ऑफ बॉलिवुद जौन अब्राहन भी होगे जो एक विलन के रोल में होगे आपको बता दे एसार के फिल्म में लंबे बालों में आक्शन करते हुए नजर आएंगे फिल् से अपनी पिछली फिल्म से फैंस के दिल जीत लिये अब शारुक खान के इस नए लुक से फैंस शौक हो गये हैं क्यूंकि एक लंबे अर्से के बाद उनका ये ट्रांस्वर्मेशन दर्शकों को देखने के लिए मिला है महीं असार के भी इस फिल्म को लेकर बहुत एक्सा साल दिवाली की रिलीज एसार के की होती है बट इस टाइम दिवाली में रिलीज होगी शाहित के फिल्म जर्सी ये होगी वायरफ की 50th Anniversary के मौके पर सिधांत आनन की भेट साथी आनन की दूसरी फिल्म रैंबो की शूटिंग डीले की गए सिधांत आनन फिल्म पठान को ल एक सीगर्ट एजन्स के रोल निभाते नजर आएंगे फैंस के लिए था और ये वी है कि फिल्म शारूख खान के साथ सलमान खान भी दिखाई रहें और आपको बता दे शारूख खान इस खास फिल्म के लिए सौ करोड्स कर रहें ऐसार के साथ पांच और फिल्म करने जा और यह होगी फैन्स के लिए उनकी तरफ से दिवाली के साथ बात करें पठान की तो फिल्म की बची हुई 40 प्रतिशिट शूटिंग यूरोपन कंट्रीज में होगी फैन्स के लिए हो सकती है यह बड़ी खबर जहां शारुप कर सकते हैं डेब्यू साउट के डिरेक्टर अत को बता दें कि भायजान पहली बार हेलिकॉप्टर से एंट्री लेने वाले ही कोरोना से सुरक्षा के लिए फिल्म के सेट के सभी कामगरों को वैक्सीन और रहने की जगा प्रोडक्शन तीन की तरफ से होगी दूसरी और फिल्म इंडस्ट्री में मांगी सीम उद्धव टा आदेते चोपरा सल्मान को उनके दस दिन के केमियो के लिए एक फिक्स्ट अमाउन देने जा रहे थे मगर सल्मान ने लेने से इंकार कर दिया और कहा शारुप मेरे भाई जैसा है उनके लिए कुछ भी कर सकता हूँ जब सल्मान ने फीस लेने से मना कर दिया तो आदेते चोपरा ने उनने कोई कोस्ली गिफ देने का तै किया और जब ये बाद शारुप खान को पता चली तो उन्होंने मुस्कुराते वे चार शब कहे भाई तो भाई है इस फिल्म का म्यूजिक कंपोज करेंगे विशाल श चुकी है और अब कुछ ही जन जिनकी भी जल्द हो जाएगी और महरास्र गवर्मेंट 15 जून के बाद लोगडाउन खत्म करेगी इस उमीद में सारे हैं जाते जाते आपको बता दे कि प्रभास की फिल्म सलार में भी हो सकती है जौन इब्राहम की एंट्री शारुखान की पिछली फिल्म जीरो फैंस को खुछ नहीं कर पाई फिल्म इंडस्री के दो बड़े खान सलमान खान और शारुखान अपनी अपकमिंग फिल्मों को लेकर खास चर्चा में है जहां शारुखान फिल्म पठान के सरीए कम बैक करने जा रहे तो वहीं सलमान खान अपनी टाइगर 3, शारू खान, जौन अब्राहम और दीपिका पादुकॉर्ण की फिल्म पठान से पहले सिनेमा घर हिला सकती है। रिपोर्ट्स में दावा किया गया कि ऐसा इसलिए होगा ताकि टाइगर 3 में शारू खान का फिर्स्ट लुक दिखाया जा सके और पठान फिल्म की कहानी को बढ़ाया जा सके। टाइगर 3 में शारू खान के कैमियो रोल की खबर ने SRK के फैंस को खासा एक्साइटीड कर दिया था। आलग कि मामला इससे एकदम उलट है। खबरों की माने तो सिनेमा गौरों में टाइगर 3 नहीं बलकि पठान पहले रिलीज होगी और शारू खान के इस फिल्म में सल्मान कैमियो रोल में नजर आएंगे। फिल्म के आखरी में सल्मान अपना टाइगर 3 लुक दिखाएंगे और फिर टाइगर 3 की भूमिका बांदेंगे। अब ये तो वक्त ही बताएगे कि पहले फिल्म कौन सी रिलीज होगी। टाइगर 3 या फिर शारू खान की कमबेक फिल्म पठान। बात करें दोनों फिल्मों की तो दोनों ही फिल्म में ये अश्राइज बैनर तले बनाई जा रही है। जहां शारू कान की फिल्म पठान में दीपिका और जौन अब्राम नजर आएंगे। तो वहीं सल्मान की फिल्म टाइगर 3 में कैट्विना कैफ और इम्रान हाश्मी नजर आएंगे। वैसे आपके इस फिल्म के लिए ज्यादा एक्साइटीड है। नीचे कमेंड बॉक्स में अपनी अपनी राइश शेयर करें। तैंक यू सो मच देखते रहें बॉलिग्राट स्टूडियोज। तैंक तेरी सास तो रूप लेकिन अस्हावा को कैसे बॉलिग्राट स्टूडियोज। कब रिलीद होने जा रही है शारुखान की बठान आखे शारुख के बेटे को क्यो किया गया है गिरफतार। हेलो फ्रेंड्स आप देखे रहें बॉलिग्राट स्टूडियोज। मैं उसरी करजाल दोस्तों शारुखान अपनी फिल्म बठान की शूटिक में बिजी है लेकिन इस बीच उनके लिए एक दुख भरी खबर सामने आई है उनके बेटे को गिरफतार कर दिया गया है। इसके बाद खबरे आ रही है कि रासत में जिन लोगों को लिया गया है उनमें से एक बॉलिवुड आक्टर शारुखान का बेटा भी है। और ये खबर जो है वो गंफर्म हो चुकी है अब शारुखान का कोई फी रियक्शन इस वारे में नहीं आया है लेकिन एक वीडियो और बहुत तेजी से वायरल हो रहा है जिसमें कि शारुखान के बेटे आरे अर्यन खान नजर आ रहे है साथी अरबास खान के बेटे का नाम भी इसमें शामिल बताया जा रहा है अब देखना होगा कि किस तरह की कारवाई की जाती है शारुख तपठान की शुटिंग में इस अब बीजी है वहीं दोस्तों शारुख का एक और वीडियो वायरल हो रहा है कि इंट्रिव्यू में उन्होंने कहा था बहुत सालों पहले कि मैं चाहता हो कि मेरा बेटा ड्रुख करे मेरा बेटा स्टेक्स करे जो मैं अपनी उम्रों में नहीं तो पाया वो सब करे लेक इस वक शारुख का रियक्शन इस वर कब आता है और आगे क्या कारवाई की जाती है अब को बता दें शारुख का पथान की शूट चल रही है डिपका जॉन इब्राहम सब कोई पहुचा है सल्मान खान भी इस फिल्म में होने वाले है अब देखना होगा कि कब तक यह फ्र दोब्राप कि चलता है अब भी अफिल्ड़ इस फाल करुचा है और लोग मी ताव पतान को प्या होगा ज़न आपराहम का रियक्शन एसायर के चाउट आउट पर क्या बोला एसायर कboth ने जान के बारे में दूस्तों नमस्तार सुआगे तैब सभी का बॉलिकराद स्टूडियोज में और मैं हूँ आपके साथ अनुश्कत यागी आज हम बात करने वाले हैं अब कमिंग मुवी पठान को लेकर दोस्तों जैसे कि हम सब जाते ही है कि कई मुवी अपने साथ एक ट्रेंड एर एक नई गर्प्शप लेकर जरूर आती है जिसमें सब लोग अपने दिल्चस्प पे दिखाते हैं जहां देखो वहां उसी ही मुवी का चर्चा दिखाई देती है ऐसे में आजिन्स के साथ साथ इस मुवी पर सितारों के पर रियाक्शन सामने आने लगते हैं और वो भी इस मुवी के लिए फ्रीली अपने ओवीरियंस शेयर करने लगते हैं अगर दोस्तों आज आपको एक ऐसी ही अपकमिंग मुवी को लेकर डिफरन स्टार्स के जब रियाक्शन साए हैं वो बताने जा रहे हैं दोस्तों जिस मुवी के हम बात कर रहे हैं वो कोई और नहीं बल्कि वो है S.R.K के अब कमी मुवी पठान के बारे में अगर कुछ बेसिक बाते बताई जाए तो इस मुवी को डिरेक्ट करेंगे सुधात आनल हानी ये मुवी ये अश्राज के बानर के अंडर क जा रहे हैं S.R.K जान अबराहम और दिपिका बदकौन ये एक बुलन वर्सस पुलस मुवी होने वाली है और पठान मुवी को लेकर गई सितारों के रियाक्शन सा रहे हैं जिसमें दोस्तों सबसे पहला रियाक्शन की बात करें तो रियाक्शन खुद ही फिर्म की मेन फी पर ऐसी एक रान्डम क्वेशन पूछ लिया कि आजकर उनकी हेल्फ कैसी है जिस पर ऐसार के ने जान अबराहम को एक शाउट आउट दे कर कहा था कि जान से ज्यादा अच्छी हेल्फ नहीं है मेरी पर मैं मानेज कर रहा हूँ जिस पर जान कभी एक फ़र रियाक्शन भरा आया दोस्तों जिस पर दोस्तों उस बात पर हैसे दिखे फ़राकशन सामने अच्छा मूवी को लेगर सल्मान कहनगा है जहांफं पर उन्हों ने एक चोटा साघज रूल में पर्णा मूवी में इसके बारे में लिए किया था आन दोस्तो और इस मूवी के सशेसमर्ít doneä के उनकी अजान प्रजेक्ट में वॉक करने जा रही हैं उन्होंने स्मीवी को लेकर करी चर्चाए करियां साथ ही साथ दोस्तों ये भी बताए कि ये भी कैसे ऐसा इसे आपके दंदे में वह सुन वाना दू चलता है पठान की शूटिंग लोकेशन्स क्या होने वाली है SRK की अब कमिंग फिल्म की शूटिंग कब शुरू होगी क्यों चुना गया पठान की शूटिंग के लिए इतने अलग तरह की लोकेशन्स बॉलिवुड के फैंस तो अभी से ही दिल थामे हुए बैठे हैं क्योंकि किंग खान की फिल्म पूरे तीन साल बार आने वाली है जीरो के बाद शारुक खान ने बड़ा लंबा इंसार कराया पर आखिरकार फैंस उन्हें देखने के लिए इतना तरस गए कि एसार के ने पठान के साम तीन साल बाद अपनी ओडियन्स और फैंस को खुश करने का फैसला लिया शारुक खान की एक्शन थ्रिलर फिल्म आने वाली है जो की काफी ज़्यादा हटके होगी वैसे तो ऐसार के बॉलविट के रोमांस किंग के नाम से जाने जाते हैं पर इस बार उन्होंने एक आक्शन थ्रिलर करने का फैसला लिया है और इस फिल्म की शूटिंग के लिए जोरो शुरों से तयारिया शुरू हो चुकी है कहा जा रहा है कि शारुक खान और जौन अब्राहम ने एप्रिल 2021 में अपने कुछ आक्शन सीक्वल्स की शूटिंग शुरू कर दी थी इन आक्शन सीक्वल्स को मुंबई की फिल्म सिती में ही शूट किया गया था फेमस साउथ एफ्रिकन स्टन डिरेक्टर प्रैक मैकरे के साथ जौन और शारुक खान ने अपने स्टन सीक्वल्स मुंबई में ही पूरी कर ली है इन दोनों एक्टर्स की स्टन्स की कुछ समय बाद ही फिल्म की एक्टरस दिपिका पदुकोर ने भी अपनी शूटिंग शुरू कर दी है और मुंबई की शूट लगभग खत्म हो चुकी है पर कहा जा रहा है कि पूरी फिल्म की शूटिंग अभी बाकी है क्योंकि इस फिल्म की शूटिंग इंडिया तक ही सीमित नहीं है बलकि विदेश में भी पठान की शूटिंग की जाएगी जी हाँ दोस्तों मुंबई में अपनी फिल्म पठान की शूट हो जाने के बाद फिल्म के makers, actors और crew को लेकर यूरोप जाएंगे जहां फिल्म की बाकी की shooting पूरी की जाएगी वैसे तो फिल्म के makers का कहना है कि जुलाई या अगस्ट 2021 में वो यूरोप की shooting करना चाहते हैं पर COVID-19 के लिए अभी travel restriction की वज़े से इस बात पर अभी कुछ पक्का नहीं हुआ है फिल्म के makers का कहना है कि जैसे ही situation में थोड़ा सुधार आता है वो अपनी team के साथ यूरोप जाएंगे और महां जाकर प्रथान की remaining shooting खत्म करेंगे जब से उनसे पूछा गया कि फिल्म की shooting के लिए यूरोप जाने का फैस्ट लख जाएंगे आप उनके एड्रेस में पिन कोड ना हो थो भी शारुख खान की आने वाली फिल्म पठान के लिए उन्होंने कितनी पीस चार्ज की फिल्म के प्रडूसर आदित्य चोप्र और शारुख खान का आपसी रिष्टा कैसा है पठान से कमाई गई प्रॉफिट के कितने परसन शेयर का हिस्सा होगा शारुख खान का जानने हैं ऐसी मज़िदार सवालों के जवाब तो वीडियो के अंतक बने रहे हमारे साथ मैं हूँ आपकी होस्त कम दोस्त अन्विता पाठाक और बॉलिवुड स्टूडियो की फिल्मी दिन्या में करती हूँ आपका स्वागत दोस्तो बॉलिवुड फिल्म इंडस्ट्री में हाइस्ट पेड एक्टर की बात की जाए तो सबसे पहला नाम अक्षे कुमार का आता है अक्षे कुमार की फिल्म पेश एक सो तीज करोड तक है और वो ही एक मात्र ऐसे बॉलिवुड एक्टर हैं जो सो करोड से ज़्यादा फिल्म चार्ज करते हैं अपनी फिल्मों के लिए लेकिन पठान ने इस बात को गलत सावित कर दिया है शारुख खान की आने वाली फिल्म पठान के लिए वो चार्ज कर रहे हैं पूरे सो करोड ये शारुख खान की पहली फिल्म होगी जिसमें वो सो करोड तक की फीस चार्ज कर रहे हैं वैसे तो शारुख खान 55 से 60 करोड तक चार्ज करते हैं लेकिन जीरो के फ्लॉप हो जाने के बाद पूरे तीन साल बात कर रहे हैं बॉलिवुट के किंग खान सिल्वर स्क्रीन पर अपना कमबैक ये फिल्म काफी धमाकेदार तरीके से बनाई जाने वाली है और उसका नाम का बजट भी काफी जादा रखा गया है ये फिल्म ये श्राज प्रोडक्शन दोरा प्रड्यूस की जाएगी और इस फिल्म के प्रड्यूसर आदित्य चोप्रा शारुख खान को देंगे पूरे सौ करोड फीस अक्षी कुमार के बाद शारुख खान पहले बॉलिवुड एक्टिर होंगे जो सौ करोड चार्ज करेंगे दोस्तों वैसे तो शारुख खान और अदित्य चोप्रा करिष्टा काफी गहरा है दोनों एक दूसरे के बहुत अच्छे दोस्त हैं और एक दूसरे को काफी समय से जानते हैं शारुख खान ने ये श्राज फिल्म के साथ काफी दफा काम किया है और यही बचे है क तक ये अश्राज फिल्म के साथ 49 फिल्मों में कांग किया है। जी हाँ सही सुना आपने 49 फिल्मों में जिन में से दिलवाले दुलनिया ले जाएंगे। चक दे इंडिया, बाजिगर, कुछ-कुछ होता है, बाच्शा, दिल तो बागल है, महबबतें, कभी खुशी कभी गम, कल हो ना हो, वीर जारा, मैं हूना, रब ने बना दी जोडी और ऐसी कई अंगिनत सूपहे फिल्में की हैं। ये लिस्ट इतनी लंबी है, कि बोलते बोलते खतम ही ना हो, ये ही वज़य है कि आदित्य चोपरा और शारुखान में इतना भाई चारा है। जिब शारुखान ये श्राज प्रोडक्शन की फिल्म में काम करते हैं, तो उसमें फीस के साथ साथ उनका एक प्रॉफिट शेर भी रहता है। और फिल्म पठान में भी उनका 45 परसन का प्रॉफिट शेर होने वाला है, यानि कि फिल्म जितनी चलेगी शारुखान की फीस इस प्रॉफिट शेर की वज़े से उतनी ही बढ़ती जाएगी। पठान के इंतजार में ओर्डियंस बेकरार है और ये देखना काफी इंट्रेस्टिंग होने वाला है कि किंखान ये श्राज प्रॉडक्शन के साथ कितना धमार्किदार कमबैक करने वाले हैं। गुजराग की हवा में वेपा है साहिब। एरी सास तो रूप लेकिन इस हवा को कैसे नहीं। कब रिलीद होने जा रही है शारुखान की बठान आखे शारुख के बेटे को क्यो किया गया है गिरफतार। हेलो फ्रेंड्स आप देख रहे हैं बठान की शूटिंग में बिजी है लेकिन इस बीच उनके लिए दुख भरी ख़बर सामने आई है उनके बेटे को गिरफतार कर दिया गया है। नार्कोटेक्स कंट्रोल ब्यूरो ने शरिवार की राद को मुंबई में कॉडिला दे इंप्रेस नाम की एक क्रूज पर अचानक छापे मारी मारी इस पार्थी में छापे मारी के दौरान अवेर ड्रग्स को न्सीबी ने जप्त कर लिया। इसके साथी 10 लोगों को हिरासत में लिया गया है। इसके बात खबरे आ रही है कि हिरासत में जिन लोगों को लिया गया है। उनमें से एक बॉलिवूर्ड आक्टर शारु खान का बेटा भी है। शारुक तपठान की शुटिंग में इसक बिजी है। वहीं दोस्तों शारुक का एक और वीडियो वाइरल हो रहा है। इंटरव्यू में उन्होंने कहा था बहुत सालों पहले कि मैं चाहता हूँ कि मेरा बेटा ड्रग्स करे, मेरा बेटा सेक्स करे, जो मैं अपनी उम्रों में नहीं कर पाया, वो सब करे, लेकिन अब जब ड्रग्स मामले में शारुक का बेटा फरसा है, ऐसे में जो ट्रोलर्स है, वो जमकर शारुखान को भी ट्रोल करे, कह रहे हैं कि तुम्हारी मननत पूरी हो गई, देखो तुम्हारे बेटे ने वो सब किया जो तुम चाहते तो बहुत ज़ादा इस वक्ट शारुखान भी ट्रोल हो रहे हैं, अब देखना होगा कि शारुख का रियाक्शन इस पर कब आता है, और आगे क्या कारवाई की जाती है, आपको बता दे, शारुखान की पथान की शूट चल रही है, दिपेका जो शोशल मेडिया पर आए और शारुखान और पथान जैसे हैस्टेग ट्रेंड करने लगे, शारुखान के भाईसकार की मांग का कनेक्शन पाकिस्तान से जुडा है, इसी वज़े से कुछ ट्रोलर्स ने किंग खान की फिल्मों और उनका भाईसकार करने की मांगी, हुआ यूँ कि शारुखान की एक सीटा और मांगी की इस फिल्म को ना देखनी और ना रिलीज करने की कोशिश करे इस भी सोशल मीडिया पर शारू खान के समर्थर में उनके चाने वाले भी आयो और शारू खान पर गर्व है ये हैस्टेग करवाया शारू खान ने इस पूरे मामले में चुपी साधना सही इस सुरुक के बाद भारत विरोधी गती वीडियो को बढ़ावा मिल रहे है और भारत वास इस वज़ए से खासा गुस्से में इस भी शारू खान की फोटो इमरान का आदम के साथ ट्रोलर शारू खान को ट्रोल करने लगे शारू खान के फैंस भी इस बहस में कुदे उन् बात है जो हो रहा है तालिबान में या पाकिस्तान जो कह रहे है वो सब गलत है और हमें अपनी तरफ से इंडिया को सपोर्ट करना चाहिए वैल आप क्या कहते हैं इस बाद क्यों है मूवी पठान बाकी मूवी जैसी किस वज़े से पठान नहीं पसंद आई फान्स को तो इस वज़े से मूवी पठान को नहीं मिल रहा है बस इन तमाम सवालों का जवाब मैं आपको दूंगी हमारे इस वीडियो में तो लास्ट तक बने रहे हमारे साथ अगर किसी मूवी में वही सेम स्टोरी और सेम कॉंसेप्ट हो जो की ओर्डियन्स ने काफी बार देखा हुआ है तो वो ऐसी मूवी को देखना अवॉइड गरते हैं और उसका फीडबाग भी कुछ खास नहीं होता है तो आज हम आपको एक ऐसी ही एक अपकमिंग मूवी के बारे में बताने जा रहे हैं जिसको लोग कही न कहीं शक की नजर से देख रहे हैं कि वो मूवी फेमस होगी या नहीं तो हम आपको इस मूवी के कुछ नेगिरिट एलमेंस के बारे में बताने जा रहे हैं तो दोस्तों जस फिल्म के बारे में हम इतनी बाते कर रहे हैं वो है बॉलवुड की अपकमिंग फिल्म पठान पठान के बारे में अगर कोई रंडाउन दिया जाए तो इस मूवी को डारेक्ट कर रहे हैं सिधार्ट आनंद और ये मूवी ये श्राज फिल्म्स के बानर के अंदर बनाई जा रही है इस मूवी में स्टार कर रहे हैं सार के जॉन इब्राहन और दिपिका बाडुकोल ये एक विलिन वर्सिस पुलिस मूवी होने वाली है पठान मूवी का सबसे पहला फ्लॉ है कि ये मूवी वही ओल्ड कॉंसेट पर बनाई जा रही है जहां पर एक विलिन होता है एक सीक्रेट एजेंट होता है और फिर वो एक दूसरे के जान के दुश्मिन बन जाते हैं इस अपकमिंग फिल्म में शायद ही टिपिकल मूवीज के अलावा कोई नया कॉंसेट हमें देखने को मिलेगा जिसको शायद ही कोई आज कल के टाइम पर पसंद करें आपको याद दिलादू पिठान फिल्म का अनाउंस्मेंट कई सालों पहले ही कर दिया गया था जी हाँ 2017 के एंड में ही फिल्म की अनाउंस्मेंट कर दी गई थी और तब से लेकर अब तक ये फिल्म उनली प्रॉसस में ही चल रही है जिसकी वज़े से फैन्स उस मूवी में कोई भी दिल्चस्पी नहीं दिखाना पसंद कर रहे है और करे भी कैसे किसी फिल्म का इंतिजार करने की भी एक सीमा होती है भई और अगर वो मूवी टाइम पर ड्रॉप ना हो तो निश्रत तोर पर फैन्स नाराज होंगे ही पठान मूवी का सबसे बड़ा ये भी एक ड्रॉबाग है कि इस मूवी में आक्शन जोनर को बालन्स करने के लिए शायद ही कोई और जोनर हो इस मूवी में स्टोरी को बहुत ही जादा स्ट्रेट रखा गया है जिसको देख कर शायद ही लोगों में कोई emotion, suspense या mystery वाली feeling आए ये मूवी पहले से ही बहुत ही जादा predictable sound कर रही है जल्दी filmmakers फिल्म के release date announce करने वाले है आप सभी की क्या राय है शायरुखाई क्यों है मूवी पठान बाकी मूवी जैसी किस वज़े से पठान नहीं पसंद आई फान्स को तो इस वज़े से मूवी पठान को नहीं मिल रहा है बस इन तमाम सवालों का जवाब मैं आपको दूँगी हमारे इस वीडियो में तो लास्ट तक बने रहे हमारे साथ हेलो एब्रिवान सवागत है आपका बॉलिक्राथ स्टोडियोज में दोस्तों आज किल बॉलिवुड में वही मूवीज चलती है जिसमें कुछ creative and indifferent होता है अगर किसी मूवी में वही same story and same concept हो जो की audience ने काफी बार देखा हुआ है तो वो ऐसी मूवीज को देखना avoid करते हैं और उसका feedback भी कुछ खास नहीं होता है तो आज हम आप कोई कैसी एक upcoming movie के बारे में बताने जा रहे हैं जिसको लोग कहीं न कहीं शक की नजर से देख रहे हैं कि वो movie famous होगी या नहीं तो हम आपको इस movie के कुछ negative elements के बारे में बताने जा रहे हैं तो दोस्तों जस फिल्म के बारे में हम इतनी बाते कर रहे हैं वो है बॉलवुड की अपकमिंग फिल्म पठान पठान के बारे में अगर कोई रंडाउन दिया जाए तो इस मूवी को डारेक्ट कर रहे हैं सिधार्ट आनन्द और ये मूवी ये श्राज फिल्म्स के बानर के अंदर बनाई जा रही है इस मूवी में स्टार कर रहे हैं सार के जॉन इब्राहन और दिपिका बाडुकोल ये एक विलिन वर्सिस पुलिस मूवी होने वाली है पठान मूवी का सबसे पहला फ्लॉ है कि ये मूवी वही ओल्ड कॉंसेप्ट पर बनाई जा रही है जहां पर एक विलिन होता है एक सीक्रेट एजेंट होता है और फिर वो एक दूसरे के जान के दुश्मिन बन जाते हैं इस अपकमिंग फिल्म में शायद ही टिपिकल मूवीज के अलावा कोई नया कॉंसेप्ट हमें देखने को मिलेगा जिसको शायद ही कोई आज कल के टाइम पर पसंद करें आपको याद दिलादू पठान फिल्म का अनाउंस्मेंट कई सालों पहले ही कर दिया गया था होती है और अगर वो मूवी टाइम पर ड्रॉप ना हो तो निश्रत तोर पर फैंस नाराज होंगे ही पठान मूवी का सबसे बड़ा ये भी एक ड्रॉबाग है कि इस मूवी में आक्शिन जोनर को बालन्स करने के लिए शायद ही कोई और जोनर हो इस मूवी में स्टोरी को बहुत ही जादा स्ट्रेट रखा गया है जिसको देख कर शायदी लोगों में कोई एमोशन, सिस्पेंस या मिस्टरी वाली फीलिंग आए ये मूवी पहले से ही बहुत ही जादा प्रिडिक्टिबल साउंड कर रही है जल्दी फिल्मेकर्स फिल्म की रिलीस देट अनांस करने वाले हैं आप सभी की क्या राय है शायरुखान की अपकमिंग फिल्म पठान को लेके हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं फिलाल इस वीडियो में आज की लिए मुझकी आएं टो technically आएं नीच यजबल कर रेनी आज कर दो झाद जर अवीशी नीचे कैंटी ए市 चकया बताएं के बTo new चक्ना देहा है अना चुझक श्यक्या कर दिते हैं कौन आया है फिल्म पठान में न्यू रोल करने क्यों एसार के ने बोला एक सिलिब्रिटी को थांग क्यों कहां पर हो रही है फिल्म पठान की शूटिंग इन तमाम सवालों का जवाब मैं आपको दूँगी हमारे इस वीडियो में तो लाज तक बने रहे हमारे साथ हेलो एविवान स्वागत है आपका वॉलिग्राथ स्टोडियोस में दोस्तों फिल्मों की दुनिया में कभी को है एसार के की अपकमिंग फिल्म पठान पठान जल्दी सिनमा घरों को हिट करने वाली है पठान मूवी में शारुक खान के साथ ली रोल में नज़राएंगी दिपिका पाड़कोन साथी साथ इस मूवी में देखे जाएंगे जौन अब्राहंबी पठान मूवी को टारिक्ट करेंगे सिधार्ट आनन और ये मूवी अश्राज फिल्म के बानर के अंदर बनाई जा रही है तो मूवी की स्टार कास्ट इतनी अच्छी है तो सोचिए ओवरॉल फिल्म का प्लॉट कितना गजब होने वाला है मूवी पठान के शूटिंग अभी स्मूथली चल रही है अभी स्टार्ट में सारे एसारके के फाइटिंग और इंडिविज्वल सीन्स ही शूट कर रहे है एसारके ने अपने लुक का भी एक ग्लेम्स अपने फैंस को सोशल मेडिया पर दिया था जिसको देख कर फैंस काफी जादा खुश होए हैं लेकिन हाली में पठान के सेट से दिलचस्क खबर सामने आई है पठान के सेट पर दस्तक दी है सलमान खान ने हाँ दोस्तों आपने बिल्कुल ठीक सना सलमान खान पठान के सेट पर पहुँचे थे कहाँ ये जारा है कि पठान मूवी में सलमान खान का एक छोटा सा क्यामियो होगा सलमान सार के कोई पार्टनर या सपोटर की तरह मूवी में नज़र आने वाले है दोस्तों इसी के साथ मैं आपको ये भी बता दू कि सलमान खान पठान के सेट पर पहुंचे थे इस बाद को खुद इसार के ने रिपील किया है उन्होंने सलमान को थांक्यू बोलते हुए एक मेसेज भी शेयर किया था ये बात सुनके लोगों को काफी जादा खुशी हुई कि फाइनली हमी सलमान खान और शारुक खान एक फ मेरी सास्टा लोगों लेकि मसामा को केसेज भी जादा खान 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 क्यों पठान है डिरेक्टर सिथात आनन का सपना आखिर क्यों एसर के ने माना पठान करने के लिए जॉन इब्रहाम आखिर क्यों है नर्वस नमस्कार दोस्तों वेलकुम टू मॉलिग्राज स्टूडियोज में हूं आपकी होष्ट पंकरी और आज की वीडियो का मजा है दोस्तों वो है शारुक खान के अणुवि पठान के साथ का फैन्स में इस मूवी की अखां प्रेशबा करें डरसल काफी पहले कर दी जा कि जबकि इसके मेन कास्ट में सिर्फ शारुक खान को ही दिवाग में रखकर लिकी गई है, इसलिए लोगों का ये प्रीमाजिनेशन है कि शारुक इसमें अच्छा ही करेंगे, ये बाद शारुक को तुड़ा रही है कि वो अपनी फैंसों कहीं दिल न तोड़ दे, पर फैंसों पूरा भरोसा है, वो शारुक को ज पर जान इस बाद से थोड़ा एंक्षिस है कि वो ये रोल सही से कर पाएंग या नहीं, तो इस पर भी फैंस ये कहते हैं कि जान के अट्टिंग स्किल्स पर उन्हें पूरा भरोसा है, और वो जानते हैं कि वो इस मूवी में रॉक करेंगे, दिपिका भी फूल रेड़ी है इस मूवी में शायन करने के लिए, उन्होंने इस मूवी को लेकर अपना excitement show किया है और सारी साथ ये भी बोला है कि वो जान की है कि जब तक उनके fans उनके साथ है, वो जरूर इस मूवी में successful होगी और इस मूवी को successful होते हुए देख पाएंगी, पठान की estimated कमाय भी काफी ज होता है और सुच्रियों अम्मी जान कहती थी कोई दंदा चोटा नहीं होता दंदे से बड़ा कोई धर्म नहीं हो जो दंदे के लिए सही हो सही क्या है स्टोरी मूवी पठान के नाम के पीछे आखिर क्यों यहीं नाम रखा गया इस मूवी का किसलिए इस मूवी का नाम सुनकर एक्साइट हो गए लोग मैं हूँ आपकी होस्टर दोस्त शुती दोस्तों फिल्मों के नामों में एक बहुत ही डीप मेरिंग चुपा हुआ होता है यह मूवी अपने नाम से ही ओडियन्स के दिमाग में एक इमपार्ट छोड़ जाती है वो कहते हैं एक नाम ही काफी साधी चीजों की डेफिनेशन बनजाता है वैसा ही यह प्रेस्पेक्टिव रखा जाता है मूवी।ं आए आज व कंवे कैसे ही आपकमिंग मूवी के नेम के श्टृ और मिस्टरी झाओ को टांग रहे जाएंगे पठान मूवी को डारेक करेंगे सिधार तानन और ये मूवी यश्राज फिल्म्स के बैनर के अंदर बनाई जा रहे हैं तो मूवी की स्टार कास्ट इतनी अच्छी है तो सोच ये ना इस मूवी का प्लॉड तो और भी गजब होने वाला है तो पठान मूवी का नाम काफी सोच समझ का रखा गया है मूवी पठान में शारुक और डिपिका एक एजेंट और कॉप का रोल प्ली कर रहे है इस मूवी में जौन इब्राहम एक रशीन माफिया के रोल में होंगे अक्चली इस मूवी में ये चीज शो करी जा रही है जहाँ पर कैसे एक माफिया बिजनस चलाते हैं उसको दिखाया जाएगा इसमें कोई एक ऐसा एथनिक एन हेवी एलिमेंट डालने के लिए नेम पठान दिया गया है इस मूवी को पठान बेसेली के ऐसा टर्म है जो कि पश्टन इथने ग्रूपी या फिर जो उसके डिसेंडेंट या उनको रेफर करनी के लिए यूज किया जाता है कहीं कहीं ये भी बात सामने आ रही है कि एसार के एक सीक्रेट एजिन बने है इसलिए ये भी हो सकता है करें जा सकते हैं लेकिन इमाजिन किसी फिल्म में कोई स्ट्रॉंग विलन दिखाया जाया और उसका इतना पावफुल नेम हो तो ये बार तो काफी कूल लगेगी इस मूवी के राइटर ने ये मूवी काफी दिनों पहले गुजराद की हवा में वेपार है साहिब तेरी सास को रूप लो लेकिन इस हवा को कैसे दो क्यों पथान है डिरेक्टर सिधात आनंग का सपना आखिर क्यों एसर के ने माना पथान करने के लिए जौन अबरहाम आखिर क्यों है नर्वस नमशकार दोस्तों वेलकुम टू बॉलिग्राइट सुडियोज में हूं आपकी होस्ट पंखरी और आज की वीडियो का मज़ा लीट तो जिस मूवी के हम बात कर रहे हैं दोस्तों वो है शारुख खान की अफकमिंग मूवी पथान पथान मूवी का बस तो फैंस में अभी सिरी दिखाए दे रहा है पथान मूवी में शारुख खान के साथ लीड में दिखेंगे तिपकब अब्रहाम तो अगर मूवी पथान की बात करें तो इसका बस 2018 सी फैंस में इस मूवी के अन्नाउंसमें दरसल काफी पहले करती जा वोगों पूरी का स्टार काल डिसाइड बुट्ई कैस्ट शुरू हो गई मुवी में शारूख धन्र है इसकी भी हो सक्ता है कि rumors the start करें इसमें इसमें अख्या ही गई आख्या होगी यह बाद की प्रैंस को ने दिल ना तोड़ दे ओसा है वह शारूख को जरूर हर हाल में सपोर्ट करेंगे और पठान जैसी मूवी SRK की करियर को नेक्स लेवल पर जरूर लेकर चाहेंगे अब इस मूवी में आ जाते हैं जान पर तो हमने पहले जान को रेस में देखा था नेगिटिव रोल करती हुए और वो इस फिल्म में भी नेगिटिव रोल ही करने वाले हैं जनता उन्हें serious से negative रोल खते देखना चाहती है और John इस बार से थोड़ा anxious है कि वो ये रोल सही से करपाएंग या नहीं तो इस पर भी fans ये कहते हैं कि John के acting skills पर उन्हें पूरा भरोसा है और वो जानते हैं कि वो इस movie में rock करेंगे दिपिका भी full ready है इस movie में shine करने के लिए उन्होंने इस movie को लिए अपना excitement शो किया है और सारी साथ ये भी बोला है कि वो जानते है कि जब तक उनके fans उनके साथ हैं वो जरूर इस movie में successful होंगी और इस movie को successful होते हुए देख पाएंगी पठान की estimated कमाएं भी काफी जादा expect की जारी है जो कि इस movie के crew and past दोनों के लिए अच्छी बात है क्यूंकि आखिर ये मेहनत का तो नदीजा होगा तो फिलहाल करते हैं इस movie के theater में release का वेट और support करते रहते हैं अपने अपने favorite actors को इस film की release process में आगी क्या होता है और film's duty latest update के लिए अपने जान कहती थी कोई धंदा छोटा नहीं होता है अब धंदे से बड़ा कोई धर्म नहीं हो जो धंदे के लिए सही वो सही क्या है story movie पठान के नाम के पीछे आखिर क्यों यही नाम रखा गया इस movie का किसलिए इस movie का नाम सुनकर excited हो गए लोग Hello and welcome to Bolograd Studios मैं हूँ आपकी host और दोस्त शुती दोस्तों filmों के नामों में एक बहुत ही deep meaning चुपा हुआ होता है यह movies अपने नाम से ही audience के दिमाग में एक impact छोड़ जाती है वो कहते है ना एक नाम ही काफी साधी चीजों की definition बन जाता है वैसा ही यह perspective रखा जाता है movies का नाम रखते टाइम तो आईए आज हम आपको एक ऐसे ही upcoming movie के name के history और mystery को बताते हैं चूकिएगा मत कौज आप में यह mystery और history सुनकर दंग रहे जाएंगे तो जिस movie के हम बात कर रहे हैं वो है movie पठान SRK की movie पठान जल्दी सिनमा घरों को हिट करने वाली है पठान movie में शारो खान के साथ लीड में दिखेंगी दिपिका पादिकोल साथी साथ इस movie में देखे जाएंगे जोन इब्राहम पठान movie को डारिक करेंगे सिदार टानन और ये movie यश्राज फिल्म्स के बैनर के अंदर बनाई जा रहे है हम्म तो movie की star cast इतनी अच्छी है तो सोचिए ना इस movie का plot तो और भी गजब होने वाला है तो पठान movie का नाम काफी सोच समझ का रखा गया है movie पठान में शारुक और डिपका एक agent and cop का रोल प्लेई कर रहे है इस movie में जोन इब्राहम एक Russian mafia के रोल में होंगे actually इस movie में ये चीज शो करी जा रही है जहाँ पर कैसे एक mafia business चलाते हैं उसको दिखाया जाएगा इसमें कोई एक ऐसा ethnic and heavy element डालने के लिए name पठान दिया गया है इस movie को पठान basically के ऐसा term है जो कि पश्टन एथनिक ग्रूप या फिर जो उसके descendant या उनको refer करनी के लिए use किया जाता है कहीं कहीं ये भी बात सामने आ रही है कि SR के एक secret agent बनी है इसलिए ये भी हो सकता है कि उनका secret name जो कि movie में agents को calling name होता है वो इस movie में पठान हो हाँ पर ऐसा भी हो सकता है जो कि interesting sound करता है आप लोगों को क्या लगता है वैसे कई लोग ये भी कह रहे हैं कि John Abraham जो कि इस movie में एक mafia है वो भी name पठान से show करे जा सकते है लेकिन imagine किसी film में कोई strong villain दिखाया जाया और उसका इतना powerful name हो तो ये बार तो काफी cool लगेगी इस movie के writer ने ये movie काफी दिनों पहले ही लिखी थी क्या वाज है डॉक्टर साब तब ये तो ठीक चेन है क्यों मूवी पठान दे सकती है इंडस्ट्री को एक सीख किसी मूवी पठान को माना जा रहा है significant आखर किछ वजह से मिल रहा है मूवी पठान को प्री बस दोस्तो कभी कभी ना इस film इंडस्ट्री में suddenly कोई ऐसी मूवी आ जाती है जिसे हम expect भी नहीं करते ये movie कुछ ऐसा magic करके लोगों पर छा जाती है कि उस magic का नशर लोगों के दिमाग से नहीं उतरता ऐसी movie की demand ही आज को इंडस्ट्री में बढ़ती जा रही है पर ऐसी movies देखने के लिए कम ही न मिल रहा है पर ये film industry टाइम पर अपनी गलती सुधार ना जानती है इसले ही अभी ये industry सोथ सोथ कर नए नए आइडियाज ला रही है और ऐसी magical film में बना रही है तो आईए आज हम भी आपको एक ऐसी movie के बारे में बता देते हैं जिसें लोगों को inspiration लेनी चाहिए और उस movie जैसी magical movie बनाने की approach रखनी चाहिए तो जिस movie का हम लोग गुनगान कर रहे हैं वो है movie पठान जी हाँ सही सुना आप शारुक खान की famous movie पठान जो जल्दी सिनमा घरों को हिट करने वाली है पठान movie में शारुक खान के साथ लीड में देखेंगी दिपिका पड़कोन साथ ही साथ इस movie में ये देखे जाएंगे जौन इब्राहीम पठान movie को डिरेक्टरिंगे सिधार्थ आनन्द आन ये movie ये श्राच फिल्म के बैनर के अंडर बनाई जा रही है बता दे movie की star cast ही इतनी अच्छी है तो सोचिए इस movie का plot तो और भी गजब होने वाला है पठान movie इसलिए industry की need बन गई है क्योंकि इस movie की storyline काफी different रखी जा रही है ये movie एक police versus crime movie जरूर है लेकिन उन सभी plain Bollywood movies की तरह नहीं जिन में CD story के बाद सिफ एंडिंग पर focus किया जाता है ऐसी movies बहुत ही जादा predictable हो जाती है जिसमें audience अतना interest खो देते है ये गलती पठान में दूर दूर तक नहीं की गई है इसलिए पठान film के इतने सारे fans उसके release से पहले ही बन गई है पठान movie एक और मायनों में दंदार है जो कि एक strong acting team भले ही action movies की script बड़ी ही strong हो लेकिन सबसे ज़दा फर्क पड़ता है कि किसको इस movie में cast किया जा रहा है किसके role में यहां लोगों को पठान movie से सीख लेनी चाहिए जहां पर casting to the point की गई है सभी तो इस बात को लेकर excited है कि वो जौन इब्राहिम को दुबारा negative character प्ले करता हुआ देखेंगे जो कि काफी interesting होगा क्या वास है डॉक्टर साब तब ये तो ठीक चे नहीं कि आपके घंदे में को सुल वाला भूछता है कि मारे घंदे में मेरे सब्मान करूं जो करें क्यों मूवी पठान दे सकती है इंडस्ट्री को एक सीख किसलिए मूवी पठान को माना जा रहा है significant आखर किज वजह से मिल रहा है मूवी पठान को प्री बस दोस्तो कभी कभी न इस film इंडस्ट्री में suddenly कोई ऐसी मूवी आ जाती है जिसे हम expect भी नहीं करते ये मूवी कुछ ऐसा magic करके लोगों पर छा जाती है कि उस magic का नशा लोगों के दिमाग से नहीं उतरता ऐसी मूवी की डिमांड ही आजको इंडस्ट्री में बढ़ती जा रही है पर ऐसी मूवी इस देखने के लिए कम ही न मिल रहा है पर ये फिल्म इंडस्ट्री टाइम पर अपनी गलती सुधार न जानती है इसले ही अभी इंडस्ट्री सोथ सोथ कर नए नए आइडियाज ला रही है और ऐसी माजिकल फिल्म में बना रही है तो आईए आज हम भी आपको एक ऐसी ही मूवी के बारे में बता देते हैं जिसे लोगों को इंस्पिरेशन लेनी चाहिए और उस मूवी जैसी माजिकल मूवी बनाने की अप्रोच रखनी चाहिए तो जिस मूवी का हम लोग गुनगान कर रहे हैं वो है मूवी पठान जी हाँ सही सुना शारुक खान की फेमस मूवी पठान जो जल्दी सिनमा घरों को हिट करने वाली है पठान मूवी में शारुक खान के साथ लीड में दिखेंगी दिपका पड़कोन साथ ही साथ इस मूवी में देखे जाएंगे जौन इब्राहीम पठान मूवी को डिरेक्टरिंगे सिधार्थ आनन और ये मूवी यश्राच फिल्म के बैनर के अंडर बनाई जा रही है बता दे मूवी की स्टार कास्ट ही इतनी अच्छी है तो सोचिए इस मूवी का प्लॉट तो और भी गजब होने वाला है पठान मूवी इसलिए इंडिस्ट्री की नीट बन गई है क्योंकि इस मूवी की स्टोरी लाइन काफी डिफरेंट रखी जा रही है ये मूवी एक पुलिस वर्सेस क्राइम मूवी जरूर है लेकिन उन सभी प्लेन बॉलिवूड मूवी की तरह नहीं जिन में सीधी स्टोरी के बाद सिफ एंडिंग पर फोकस किया जाता है ऐसी मूवी बहुत ही जादा प्रिडिक्टिबल हो जाती है जिसमें ओडियन्स अतना इंट्रिस्ट खो देते हैं गलती पठान में दूर दूर तक महीं की गई है इसलिए पठान फिल्म के इतने सारे फैंस उसके रिलीस से पहले ही बन गई है पठान मूवी एक और मायनों में दमदार है जो कि एक स्ट्रॉंग आक्टिंग टीम बले ये एक्शन मूवी की स्क्रिप्ट बड़ी ही स्ट्रॉंग हो लेकिन सबसे जदा फर्क पड़ता है कि किसको इस मूवी में कास्ट किया जा रहा है किसके रोल में यहां लोगों को पठान मूवी से सीख लेनी चाहिए जहां पर कास्टिंग टू दपॉइंट की गई है सभी तो इस बात को लेकर एक्साइटेड है कि वो जॉन इबराहिम को दुबारा नेगेटिव कारेक्टर प्ले करता हो देखेंगे जो कि काफी इंट्रेस्टिंग होगा इस मूवी के कुछ सिगनिफिकेंट पार्ट भी स्पेंगे इसको तु जंदा बोलता है ना? क्राइम लोगो क्या पठान में जॉन बनने वाले हैं खूखार विलन? क्या रोल होने वाला है इस स्वम में उनका क्या होने वाली है इस सिम की खास बाते? हेलो फ्रेंग्स अब देखें बॉनिग्रास ट्यूडियो स्वें सोरी का जयार दोश्तों शारुखान की बहुत प्रतीक्षित फिल्म पठान में जॉन अब्राहम नेगी टेप रोल में नज़र आने वाले है ये तो पहले से हिसाफ हो चुका है लेकिन आप उनके क्यादार को लेकर एक बड़ी जानकारी सामते आई है पठान एक्षिन से लगतकत फिल्म है धामा के दार एक्षिन होने वाला है जिसके लिए शारुखान भी नए लोक में दिख रहे है ये पहला मौका होगा जब बड़े पर शारुख के सामने जॉन अब्राहम होंगे और दोनों भ करदार में दिखेंगे जिसके लिए पैसा सब कुछ है वो पैसा पाने के लिए कुछ भी करने को तयार है वो किसी देश धर्मकार नहीं है उसको सुर्फ एक चीज समझ में आती है वो है पैसा पाठान में जॉन अब्राहम का करदार रूसी माफिया के लिए काम करता है जो भारत के लिए बंदू का रैकेट चलाता है इसी रैकेट को लेकर शारुखान पज़ान में एक मिशन पर निकलते हैं और यहां पर जॉन के जो किरदार है उसका वसन अपने आप में बहुत ज़ादा है और बहुत ही महनत कर रहे जॉन इस फिल्म के लिए वही वो कई बार बॉडी के साथ भी नजर आ चुके हैं उन्होंने सोचल बीडिया पर लगातार अपनी जो तस्वीर है वो शेयर की है इसे में शारुखान और जॉन के बीच काफी जबंदस्त अक्शन सीन देखने को में सकता है जो कि फिल्म की एक बड़ी हाइलाइट होगी वैसे तब जाके सलमान खान के एंट्री होगी और वो अपने टाइगर वाले रोल में नजर आएंगे कि फिल्म टाइगर स्री से डिर्क्री कनेक्टेड है यानि कि बठान चाहाँ खत्म होगी वहीं से टाइगर स्री शुडू होगी एक स्वाइ यूनिवर्स तयार किया है जिसमे कि वार और टाइगर और आप पठान चुड़ चुड़ चुकी है तो धमाकेदार होने बाली है दोस्तो पठान इसमें तिपिका बदगोन भी आपको नजर आएंगे जो कि लगातार धमाकेदार एक्शन करती हुए नजर आएंगे बहुत ही अलगतारा का रोल इस विम में म दो दोस्तों आप कितना वेट कर रहे हैं पठान का लीचे कोमेंट सेक्शन बे जरूर बताइए गाँ आए अ कि अ है अब भी आए जान के थी कोई दंदा चोटा में होता है कि अधर से बड़ा कोई धर्म नहीं है जो दंदे के लिए सही हो सही कब रिलीज होने चाह रहे हैं डिपिका पदकोर्ण की पठान डिपिका के नए बंगले की खीमर जाद कर आप कैसे चौक जाएगी क्या होने वाल ये पठान की खास बाते हेलो फ्रेंस आप देखें बॉडिग्रास ट्यूडियोज मैं सोनी कजयार दोस्तर दिपिका पदकोर्ण आज जिटकिन बुलंडियों कर है इसके बारे में आप सब ही जानते हैं जब से दिपिका और रणवी सिंग की शादी हुई है तब से वो और भी जादा आगे बढ़ती ही जा रही है दोनों आए देन कुछ ना कुछ नया करते रहते हैं और आप दोनोंने एक प्रॉपर्टी खरीदी है जिसकी कीमत जानकर आप भी दंग रह जाएगे आपको बताते दिपिका पदकोर्ण की अपकामिंग फिल्म है पठान जिसकी शूटिंग में अभी वो फिलहाल वीजी है लेकिन इस प्रॉपर्टी के बारे में बात करें तो ये मुंबई से कुछ दूर अली बाग में हैं बताया चारा है कि ये शांदार प्रॉपर्टी दिपिका और रनवीर का हॉलिडे होम है और इस प्रॉपर्टी के लिए दिपिका रनवीर ने इतनी ज़दा कीमत चुकाई है कि बदाय जा रहा है कि इस बंगले में पांच बेड्रूम है और 9000 एकर में ये इलाका फैला हुआ है माप गाउं में जो कियाली भाग में है इस प्रॉपर्टी को रनवीर और दिपिका की कंपनी RS Worldwide Entertainment Private Limited और KA Enterprises LLP ने खरीदा है इससे पहले पिछले महीने खबर आई थी कि दिपिका ने अपने होम टाउन बेंगलोरो में भी एक महनमगा अपार्टमेंट खरीदा है ये बिल्लिंग अभी बन ही रही है अभी दिपिका और रनवीर मुंबई के प्रभादेवी इलाके में रह रहे हैं इसे 4BH के फ्लैट को दिपिका ने 2010 में खरीदा था 2018 में रनवीर से शादी के बाद दोनों इसमें शिफ्ट हो गए थे वर्कसेंट की बात करें तो रनवीर और दिपिका अब अपनी अगली फिल्म 83 में नज़र आने वाले हैं इस सफर में रनवीर पूर्व भारतिय कप्तान कपिल देव की भूमी का निभाने वाले हैं वहीं आपको बताते पठान में दिपिका के बहुत ज़्यादे एक्शन सीन्स होने वाले बहुती ज़्यादा खतरनाक फिल्म होने वाली है और बहुत टाइम बाद शारुक और दिपिका एक बाद फिर से पड़े पर दिखेंगी ओम शांती ओम और हैपी नीयर जैसे फिल्मों में हमने इने देखा है और जब भी ये पड़े पर आते हैं एक अलग ही जादू भी खेर देते हैं तो ऐसा ही कुछ होने वाला है जब अधिस्ट में अंतजार है तिपिका की बठान का लीचे कॉमें सेक्षिन ने जरू बताएगा और जाएगा हुआ है